जाए वदिया सारे तंदूस तो चलो बहुत वदिया एकदम बढ़िया मैं वदिया जी गुड मॉर्नींग मेगा गुड मॉर्निंग आयूश वेरी गुड मॉर्निंग जी बैटो नी बैटो बटावर से बैटो चलो जी start करें नी class start करें नी चलो last class में मैंने पूछा ही नहीं कोई doubt आया नहीं है मैंने का last class में हमने chapter complete किया था capital gain का भी जी और other source का ये दोनों chapter हमने complete कर लिए थे ठीए अब आज अब जो हमें chapter start करना है ना प्लीज अब आचीत नीजी आज जो हमें chapter start करना है that is most important chapter for your examination practical life और वैसे भी बहुत important है इदमिस अगर मैं symbols भी बात करो मैंने पहले भी का था कि income tax में जो आपके 5 head होंगे न माले एक तो हमारा head होगा salary का एक head होगा house property एक head होगा PGP एक head होगा capital gain एक head होगा other source अब practical life में दो ही chapter है जो सबसे main है एक तो salary और एक PGP उसका reason के symbols ही बात है आर इंडिया में रहने माला हर person या तो वो salary class होगा या वो business class होगा अब अगर मेरे father मालो किसी company के employee है उनको जो पैसा मिलेगा उसका treatment क्या होगा वो सारी के सारी बाते salary में बड़ अगर मेरे फादर कोई businessman होगे या अगर मेरे फादर कोई professional होगे उनको गर income आएगी उसका treatment क्या होगा वो सारी के सारी बाते PGP के अंदर है ठीक है अब इदर मैं कहना क्या चाहरा हूँ कि कि just raise up next ना आगए कुछ और चैप्ठर हमारे साथ में cover होंगे इस चैप्र के साती हमें चैप्र और कबर करेंगे वह हमारा है TDS का इस को कि sounds साथ ही हम एक चैप्टर और कवर करेंगे वह चैप्टर हमारा है डिड़क्शन का और जो भी आपके छोटे मोटे मिसलीनियस प्रोवीजन सोंगे वह सारे के सारे इस चैप्टर के साथ खतम हो जाएंगे कि अगर मैं सिंबल भी बात कहूं ना पूरे इंकम टेक्स की बैकबोन जो है और बहुत सारे बच्चे होते हैं या तो चैप्टर स्किप करके रहते हैं और काफी सारे बच्चे ऐसे हैं जो समझने की कोशिश करते हैं उनको पैट्रन नहीं पता पढ़ना कैसे तो पहले आज में डिसक्स कराऊंगा चैप्टर बिल्कुल इजी है सभी बता रहा हूं मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है बढ़ाएं यह गैरंटी है कि प्रोवीजन बहुत सारे हैं मैं लेंदी है मुश्किल नहीं है मैं मुश्किल बिल्कुल भी अग्रीने करूंग मुश्किल है यह जितने मिह सेक्शन्स यह सारे आपके पीजी पी के सेक्शन है ज़िए बहुत कम है siblings में यहीं चीव क switching मेरे विश्वास करो को также यहाँ मैं देंगा इतने वी प्रोवीजन से नबसारे कट्राइब का अब चयब्टर जो है नब बादचित बिल्कूल नहीं डिन दो क्लासम tendu हमारी हो जाएंगी उस बाद बीच में बात तरहों कि मुझे कोई दिक्कत नहीं है पहली तीन क्लास बेस हैं आपको समझना पड़ेगा चैप्टर करना कैसे है ठीक है इधर सुना ब्यांसे मैं कहना क्या चाहरा हूं अब यह चैप्टर जो है ना यह सेक्शन नमबर 28 से लेकर आपके 44 डीबी तक जितने प्रोविजन्स होंगे वो सारे के सारे PGP के होंगे अब एक बात में सोच के बताओ देखो नाम से ही पता लग रहा है चैप्टर का नाम क्या है PGP इसकी फूल फूम क्या है प्रोफिट एन गें फ्रोम बिजनस एंड प्रोफेशन इसका मतलब क्या है कि अगर कोई प्रोफिट आप बिजनस से कमाऊगे तो उसकी टेक्सेबिल्टी कैसे होगी और अगर कोई प्रोफिट आप प्रोफेशन से कमाऊगे तो उसकी टेक्सेबिल्टी कैसे होगी अब ब बिजनसमेन की सिंपल ही तो इंकम है अगर मालों बहार एक चाय की दुकान वाल है अगर वो दस रुबे की चाय बेचे उसकी चाय की कोश्ट अगर छे रुपे की है तो चार पे का तो प्रोफिट है फिर चार पे को निकालने के लिए इतना बड़ा क्लेश को है उसके काफी सा दिख्कत नहीं है सेल प्राइस माइनस में कोई करोगे माइनस में इयोटी करोगे तो यह निकल क्या जाएगा हाउस पपरणि में कोई क्लेश नहीं है आपकी जीए भी निकलेगी मुनिस्पल टेक्स माइनस करोगे एनेवी आएगी 24a 24b हाउस प्रोपरणिकंग मैं अधर स सोष के गोला, for example, मालो मैं हूँ, मैं कुछ example देता हूँ, मालो मैं हूँ, मेरा भी तो profession है, अब अगर मेरा profession है, तो मेरे उपर चप्र कोन सा लगेगा, PG, BP, अब बच्चा कहता है, आपकी, जैसे मालो हमने आपकी, for example, tax पे की है, अब हमने आपकी tax की for example, 12,000 पे की fees पे की, अ आपकी income क्या 12000 पर नहीं और सेप्ड यहां मेरी bes़ुंए बारा हजार मेरी स्टाफ की सेलरी विए आप इसको पढ़ाने के लिए में camera भी लेकर आया इसको पढ़ाने के लिए panel भी है इसको पढ़ाने के लिए AC भी लगा हुए electricity bill भी है और staff के पास phone भी है काफी सारे खर्चे अब इतने सारे खर्चे हैं तो कौन से खर्चे मुझे अपने profit को निकालने के लिए minus करने पढ़ेंगे यह सारी बाते में देखनी पढ़ेंगी ना तो सिंबल कौन कौन से खर्चे माइनस होंगे कौन से खर्चे माइनस नहीं होंगे उसके बाद ही तो income निकल क्याएगी और दूसरी सबसे बड़ी सब्सक्राइब करना कोई सब्सक्राइब को यप कर से बैच चुद्ध कर ना वन पटो एक ड्रीम कोई वैस्ट नहीं जड़ी एक योड़ी अब कर इंक्तز कर प्रोफिट नहीं और इंगर उसके प्रोफिट सर रफ कंपनी जैक अ बादे परस्नल एकाउंट क्या बोलता है डैबिड क्रचट वर्ट्स और रियल एकाउंट क्या बोलता है डैबिट दा रेटिवर राधा और नॉमिनल क्या बोलता है म nor सारे के सारे खर्चे तुम डैबिट कर देना जितनी भी इंकम होगी सारी तुम क्रेट कर देना अब इंकम टेक्स वाले कह रहे हैं हमारे इंकम टेक्स में काम नहीं होता है एकाउंट्स वालों को क्या है बस खर्चा दिखना चाहिए कहीं भी खर्चा दिख गया ना उठाकर debit कर देंगे एकाउंट्स वालाको कहीं पर भि इंकम दिगी उठाके रेट कर देंगे income tax वाले कहते हमारे income tax में ये काम नहीं है जह हमारे income tax में खर्चा वही debit होगा पहली बाद वो business को होना चाहिए और दूसरी बाद खर्चा वही debit होगा जो paid होगा पेबल खर्चे नोर्मली income tax में debit नहीं होते हैं और दूसरा accounts वाले कह रहे हैं कोई भी income दिखे चाहे वो house property की है चाहे वो capital gain की है चाहे वो other source की है चाहे वो salary की है चाहे वो business की है सारी income उठाओ और credit कर दो अब income tax वाले कह रहे हैं भाई साथ हमारे income tax में हैं हमारे income tax में income के आने के source चाहे unlimited है बड़ जाने के source limited है अब source के मुझे बोलना जी reliance company जो भी P&L account बनाती होगी वो कैसे बनाती होगी as per accounts as per companies वो क्या करती होगी सारे खर्चे debit सारी income credit उससे आपने net profit निकाल दिया जो आपने account में निकालना सिखा है अब जो भी आपने net profit निकाल दिया तो shareholder जो है ना वो तो यह profit देख रहे हैं कि shareholder को profit कौन सा दिखाए जा रहा है वो यह बना profit दिखाए जा रहा है अग income tax वाले कहरे profit साही है यह profit साही कैसे हो गया क्योंकि काफी सारे खरचे ऐससे debit किये हुए हैं जो but जो समय नहींचा इंक्स वाले चाहिए रहे हैं वह र्लाइट सब्सक्राइब काफी सारे खरक्चे सकते हैं आंड़ में नैज levar फ्रोंने अगर तुम्हें ड़र लगे तुम्हारा पैसा डूब सकता है तुम प्रोवीजन क्रेट कर रहो और डैबिट कर लो कि देविजन आपने कर दिया कई आपने और अगर सेलरी पेबल ए तो भी डैबिट कर देते एक तो छो फूंद निवाल है आप डेबित कर दोगे को फिर तो नियुट फिर और क्रेइगे कर से आइंगे और दूसरा सेलरी टेभ और का मतलब के है अगर टेर हो चुकी होगी तो बात करना चर्च च्राइब नहीं होते जी ओर िबीसरा फिर मैंने क्या बोला कि एकाउंट्स वाले क्या बोलते हैं एकाउंट्स वाले कहते हैं depreciuration Sl.A. method भी claim कर सकते हो income tax वाले कहते हैं हमारे income tax में WD. todavía होता है एगकल स्वाले कहते हैं इंकमद टेक्स पहते हो अब परसनल interaction उसको तुम क Warum इंकम टेक्स-भ॥ आज हम किस इंगम पर करते हैं तो तो पर स्रवी इंकम पर जो तुम एकस पह रहे हो उसी को हैं हमें क्या मिलेगा वह तुम्हारा खर्चा कैसे हुआ वह तो परस्नल एक्सपेंडिचर है उसको तुमने गलट डेबिट किया तो मतलब कई सैक्ड़ों खर्चे ऐसे हैं जो एकाउंट्स वाले तो डेबिट कर देते हैं इंकम टेक्स वाले वह डेबिट अलावूरी नहीं करत हुआ ना बस हमें एक बिजनस्में की इंकम पालनी है जह मैं चैप्तर कराओं गाbenगा आपके दिमाग में दो ही लोग चलेंगे अगर मैं बिजनसमें हूँ तो क्या होगा अगर मैं प्रफेशनल हूँ तो क्या होगा जब भी हम कोशन करेंगे आपने आपको बिजनसमें मानके चलना कि अगर मैं इसकी जगहां पर होता अगर मैं बिजनसमें होता तो मैं क्या ट्रीटमेंट करता सारे कोशन आपके सही निकलेंगे अगर आप अपने दिमाग में एकाउंट्स लेके चलोगे कि है मेरे मास्टर जीन तो यह बोला था है तो दिदेख सर्गरत पढ़ा रहे हैं हाई रहा है तो यह क्या हो गया ऐसा तो था ही नहीं कुछ तो सिंबल जी बाता है वो पढ़ाते हैं एस पर कंप्रेश है हम बात करे है अब यह सेक्शन बहुत सारो देखने में लग रही है अब इन सारे सेक्शन को ना मैं ब्लोक के अंदर बंद करूँ आ इन सारे रहा है इदे यहां चैप्टर पढ़ना कैसे है कि में तक एक पढ़ना समय आ जो अगर हमेव फ्लॉ समझ में पर जैना चाहारा हूं आओ जि को दिखा रहा हूं कि चप्ततर के पढ़नें का तरीका अब चैप्तर के पढ़नें पिन्दर 28 वाला सिम्वल जी बाता है सार जहां से कोई श्टार्ट पाइस टाट ना सबसे पहला सेट्षिन चाडिंग सेट्शन होगा बुझे निपने पता आपके बात पर पढ़ रही है निपर रही सेलरी 15 से लेकर 17 तक था 15 चार्डिंग सेट्शन है हाउस प्रवाटी 22 सपाइस तक था 22 चार्डिंग सेक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् हमें क्या बताएगा नोर्मल जैसे अभी तक हर हैड में पता लगा वही सेम बात बताएगा कि इस चैप्टर में कौन-कौन सी इंकम टेक्सेबल होगी वो सारी बाते 28 में लिखी होगी अब एक बच्चा कहते है सर जैसे आप है थैस्पटर में में कौन-कौन सी इंकम टेक्सेबल होगी बट Online पता है भर ही तो इंकम टेक्सेबल होगी या तो बिजनसट या अंसर आ य short 12 एक नश्त यह sonra importante में आपकी एक क्टेग्रिधा तो सब्धार पेले वह यह तूर्हार आपकी एक्टवर यह arrives अभी तो वह आपको मैंने क्या बोला बिजनस प्रोफेश्चन की इंकम टेक्सेबल होगी बच्चा गयरा वही तो होगी गवर्मेंट के लिए वो देख पार्ट है और भी 11 केडिगरी इंकम है जो इस चेप्टर में टेक्सेबल होगी अब वह 11 केडिगरी कौन कौन सी है बार कौन सी इंकम इस चेप्टर में टेक्सेबल होगी सासात रिकोल करके चलेंगे इस चेप्टर में कोई कम हमें छोड़नी नहीं है सासात रिकोल करेंगे हर बचा पार्टिस्पेट करेंगा क्या बताएगा कोन कोन सी इंकम इस चेप्टर में टैक्सेबल होंगे अब बात मुने पताना जी मालो हमने 28 पढ़ लिया आज पढ़ेंगे यौ कल पढ़ेंगे मुझे नीप पता बट मालो हमने 28 पढ़ लिया अब 28 में ना मालो 12 इंकम दियोई थी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, अब यह तो में पता लग गया, वह इस चैप्टर में कौन सी इंकम टेक्सेबल होंगी, तो अगला कुशन क्या रहा है, कि यह तो मुझे पता है, कि यह इंकम इस चैप्टर में टे टेक्सेबल होगी, बच्चा कहता है, सर, आपने बोला, बिजनस की इंकम इस चैप्टर में टेक्सेबल होगी, एक बच्चा कहता है, सर, बाकी दस इंकम और भी होगी, आपने हमें बताया, बारा इंकम है, तो दस इंकम और भी होगी, वो भी इस चैप्टर में टेक्सेबल अब इस बच्चेन बोला profession की income हाँ taxable है इसने बोला business की income हाँ taxable है मुझे यह तो पता है कि कौन सी紧 क्वें taxable next question यह ऑट कैसे करेंगे अगर profession की income इस चैप्टर में taxable है यहा वतो कैलकुलेट income under head PGVP और मेरा profession है मुझे आपने 12000 पे की मालनों मेरे एक पेपर की 12000 पे की फीस आपने पेगी तो यह बारा हजार पे यहां टेक्सिबल होंगे बट क्या 12000 पे ही होंगे यह इंकम निकाल नहीं पड़ेंगे इसमें क्या करना पड़ेगा अच्छा खर्चे माइनस करने पड़ेंगे कुछ ख होगे यह सारे खर्चे माइनस करने के बाद फिर जो इंकम होगी तो टेक्सिबल करेंगे तो आपने मुझे का ना कि सर बारा हजार में से खर्चे माइनस करेंगे तो आपने मुझे कैलकुलेट करने का तरीका बता दिया अब जो कैलकुलेट करने का वह तरीका है वह तरीका जो है वो section 29 में है जी section 29 ये बात कहता है कि जो भी income बोधना सुना जो भी income 28 में taxable होंगी उसको compute कैसे करेंगे वो 29 बताएगा 28 में क्या बताया कौन कौन सी income 29 हमें क्या बताएगा वो कैसे calculate की जाएगी ठीक है जो भी income अब यहां taxable होंगी उसको calculate कैसे करेंगे वो 29 बताएगा ठीक है अब आजाओ 30 से लेके 38 अब यह 30 से लेके 38 यह पूरी चेन है अब 30 से लेके 38 तक जितने भी sections आएगे उसको ब्लोक बना रहा हूँ expenditure allowed expenditure allowed का मतलब क्या है एक बात बताओ मेरे कुछ question है जैसे मेरा profession है जी मेरा profession है अब मैंने आपसे 12,000 रपे की fees ली मैंने आपसे 12,000 रपे की fees ली तो मैंने अपने books पे खरचा किया ठीक है मैंने camera पे खरचा किया मैंने fan पे खरचा किया मैंने AC पे खरचा किया chair पे किया staff को salary दी और में कुछ समान अपने घर के लिए भी लेकर आगया कुछ समान में अपने घर के लिए भी लेकर महला कुछ खर्चे परसनल हैं कुछ खर्चे बिजनस के तो जब मैं अपने profession की income निकालूंगा तो क्या वो सारे खर्चे मानिस कर दूंगा या business वाले अब आपने मुझे का बिजनस वाले आपने क्या बोला परिसनल खर्चे माइनस तो जो आपने बोला ना कि खर्चे माइनस होंगे यह बात लिखिये है सेक्शन 30 से लेके 38 वाला सेक्शन 30 से 38 कहता है कि जो इंकम 29 में निकालनी सिखाई जाएगी उस इंकम को निकालते हुए त वो सारी बात 30 से 38 तक हैं जैसे मेरे सामने 20 खर्चों की लिस्ट है अब अगर 20 खर्चे मैंने की हैं तो इन 20 में से कोन-कोन से खर्चे ऐसे हैं जो माइनस करूंगा वो सारी मुझे 30 से लेके 38 तो जो भी खर्चे माइनस करने होंगे वो सारे कहां लिखियोंगे 30 से लेके 38 म तो एक बार चेक करो वहां पर निकल लिख है उस इंकम को निकालते हुए कौन-कौन से expenditure debit किये जाएंगे अब क्लियर करो 28 क्या बताएगा वो क्या बताता है कौन-कौन सी इंकम द्वारा बलो कौन-कौन सी इंकम इस चेप्टर में टेक्स होगी अब जो इंकम टेक्सेबल होगी वह कंप्यूट कैसे करेंगे वह कौन बताएगा उसको कंप्यूट करने लिए कौन से खर्चे माइनस होंगे वह कौन बताएगा 30 से लेके 30 एड ठीक है उसके बास section 39 हमारे किसी काम का नहीं है गौर्मेंट के पावर है वह पावर जब यूज करेंगे तब की तब देखेंगे हमारे किसी काम का है नहीं उसके बास section 40 फिर आएगा expenditure disallowed disallowed मतलब ऐसे कौन कौन से खर्चे होंगे जो debit नहीं किये जाएंगे जो माइनस नहीं किये जाएंगे आपने बोला personal expenditure उसको छोड़के और भी कई खर्चे हैं कि उसको छोड़के और भी कई खर्चे है एकसामपल दो मजा आएगा आपको मैं एकसांपल दिता हूँ जैसे माल लो यहांपर ड्नाश चल ल्रही है यद्यू यहाँ पर मेरी क्लाश चल रही है तो विशा ही बात अर इस बीलड़इंग में क्लाश चल रही है इस building को ना मैंने किसी से किराय पर लिया हुआ है और इसका महीने का मैं किराया पे करता हूँ एक लाख रुपे मेरा पूरी class से question है क्या ये किराया मेरा business का खर्चा ये नहीं है business का खर्चा है अब एक chapter हम करेंगे इस chapter के साथ ही TDS का ठीक है जी उस TDS के chapter में लिखा है कि जब भी कोई person किसी को किराया पे करेगा और वो किराया पूरे साल का 2,40,000 से उपर है तो किराया पे करने वाले को 10% TDS काट के जमा करवाना पड़ेगा मैं दुबारा बोलता हूँ जब भी कोई person किसी को किराया पे करेगा अगर वो किराया पूरे साल का 2,40,000 से उपर है तो किराया पे करने वाले को 10% TDS काट के जमा करवाना पड़ेगा अब आज मार देना अगर मेरा किराया एक महिने का 1,00,000 रुपए है तो पूरे साल में कितना हो गया तो क्या 2,40,000 से उपर है कम है तो क्या TDS काटना पड़ेगा नहीं काटना पड़ेगा कितना काटना पड़ेगा एड़ दरे 10% वहला एक लाग 20,000 पर एक लाग 20,000 पर मैंने TDS नहीं काटा जी मैं जब छोड़ना TDS क्या काटते हैं अब जब TDS नहीं काटा तो मैं बनका defolter मैं defolter बनका income tax में लिखा अब आपने बोल देना क्या यह खर्चा बिजनस का था परसनल है बिजनस का परसनल है बट फिर भी अलाउड नहीं होगा रीजन क्योंकि मैंने TDS नहीं काटा यह सेक्शन 40 बताएगा अगर कुछ खर्चे ऐसे होंगे जो परसनल होंगे वह तो डिसलाउड होंगे कुछ खर अगया एक्सामपल ऐसे खर्चे क्या ची कहीं भी निए आपके डैड है जी आपने टीडियस क्यों नहीं काटा आपने डिफोल्ट किया ना तो खर्चा है अपनी जैब से खर्चा करो हम इसका बेनिफित नहीं देंगे माला अगर बिजनसमेन इसका बैनिफित लेना चाहता अगर वो बारा लाख रवे डैबिट करना चाहता है तो इसमें टीडियस काटके हमें जमा कराएं और अगर वो जमा नहीं कराएगा तो एक खर्चा मुसके पिंडल में डैबिट नहीं करेंगे जी आपको मैं दूसरा एक्जामपल देता हूँ एक हफता पहले मैंने अपने अफिस में जो मेरा ओफिस लक्ष्मिन अगर में वहाँ पे है उसमें एक लगवाया मैं स्टाफ बैठा तो उसने का सर गर्मी हो गया बैठा जाता नहीं और ऑफिस बाद गर्मी हो भी बहुत गई है तो पचास के हजार कैश पड़ा है तो इससे पेमेंट करा हो इसी की मैं अगर मैं कैश पेमेंट करूंगा अब सुनना अगर मैं कैश पेमेंट करूं तो भी एसी वाला मुझसे कितने रपे लेगा 45,000 पे कम तो नहीं करेगा अगर मैं ओनलाइन पेमेंट करूं तो भी मुझे कितने रपे लेगा 45,000 पे तो क्या मुझे फरक इन दोनों के अंदर पढ़ेगा यसे नो बहुत मेजर फरक पढ़ेगा ना नो मेजर फरक पढ़ेगा नो पहला पढ़ेगा अगर मैंने कैश में जान सुना अगर मैंने कैश में एसी परचेस कर लिया है तो इस पर मैं डेप्री सेशन क्लेम नी कर पाऊंगा इंकम टेक्स एक्ट में क्लियर सब्दों में लिखा है दस हजार से उपर की एसेट लोगे तुम्हें पेमेंट करनी होगी एकाउन पर ही चेक एकाउन पर ड्राफ्ट या ओन लाइन याद करो ऐसा कुछ हमने 50 सी के अंदर पड़ा था सेम यहां पर भी है और अगर तुम ऐसे पेमेंट नहीं करते ना तो वह सारी पेमेंट तुम्हारी कोस्ट का पार्टी नहीं बनेगी और तुम डेप्री सेशन क्लिम नहीं कर पाऊगे अब अगर मैं अपने स्टाफ की बात मान के पचास जार पे एसे वाले को कैश दे आता तो टानक्शन तो कैश में हो गई और अ परचेस कहां से किया अगर मैं जैसे ही बोलूँ कैश में तो ब्लैक मनी सामझा आ गई ब्लैक मनी आ गई गोर्मन गी इसको तो छोड़ पहले पता कैश कहां से आया और कितना कैश आया कितना में तुन्हें नहीं दिखाया ऐसे कितने बच्चे हैं आदा के स्खूल है डिस्टल इंडिया ओंलाइन प्यमेंट गरो साब बेनिफिट नेंगे हां दस जाड़ तक ही पिएमेंट है कोई दिक्ट दिक्ट नेंद से ब्लैक मनी चलती है अगर पेमेंट 10,000 से उपर है तुमने कैश में कि हमें कोई दिक्कत नें करो बड़ तुम उस पर डिप्रीं किसकी बात करेगा मैंने सेक्शन फोटी यह बात कहते कि भाई सब ऐसे खर्चे हैं जो बिजनस के होने के बावजूद भी हम तुम्हें डेबिट ने करने देंगे क्योंकि कुछ यह बाष्ट एक्शामपल देता हो फिर मैं आगे वड़ूँगा तीसरा एक्शामपल है जैसे माल लो एक परसन है Mr.X एक मिस्टर एक्स अज और यह Mr. Y Mr. X माल लो Service Provider है और Mr. Y माल लो Service Receiver है मालो Provider मतलब Professional मालो ठीक्ञा गारे से आज मैं सी ए हूँ जी मालो नी मैं हूँ इस तो मैं सी ए हूँ तो Consultancy की Service मापको दे रहा हूं एक बच्ण मेरे पास आया कर दे करें सर मेरे फादर ना Tex Pais करते हैं तो आपके एकादी क्लास देखें है आप कई बार टेक्स्ट प्रवाइडर एक प्रवाइडर बन गए आपके फादर कोमेंट करेंगा आपके फादर मुझे पेमेंट करेंगे मैंने कहा जी कंसल्टेंसी के मैंने कहा जी कंसल्टेंसी के एक लाख रुपे हैं ठीक है आपके फादर ने मुझे पेमेंट कर दी दो लाकी आपके फादर ने पेमेंट कर दी दो लाकी यह खरचा मानलो बिजनस का है आपके फादर ने क्नसल्टैंसी बिजनस के लिए मैं भताओग् GIR which टो प्लैंदिंक कर्ट नहीं और मलब खरचा दी दि लीथी ले olması perfect तो ONE season ना दिया पता क्यों क्योंकि आपके फादर दो लाग खर्चा दिखाया तो आपके फादर दो लाग पीनल में डेबिट करेंगे कि मेरा खर्चा दो लाग हुआ बट आपके फादर ने किया एक लाग ही है एक लाग मुसे में भी कैश ले लिया होगा आपके फादर ने बोला ह बनता है आपके फादर ने दिखा कितना दिया दो लाकर पर दिखा दिया अगर किसी परसन ने जादा खर्चा debit किया होगा fair market value से तो जितना ज़ादा खर्चा debit किया होगा हम दुबारा से उसकी income में जोड देंगे अब अगर माला आपके फादर ने एक लाग की बजाय 2 लाग खर्चा debit किया तो आपके फादर की income में एक लाग दुबारा से add कर दिया जाह wła espa जो तो एक लाग जादा खर्चा डेबिट की है वो आपके फादर को अलाउड नहीं होगा मैं कुछ ऐसी ऐसी बाते हैं में पढ़ने को मिलेंगी ठीक है बाक्की डिटेल में मागे लगे पढ़ेंगे मैं इतना क्लियर करूं सेक्शन फोर्टी बताता क्या है अब दुबारा से चेप्टर हमने स्टाक कौन सा गिया जी कहां से कहां तक चलेगा 28 से लिकर 44 डिबी 28 क्या बताएगा क्या लिख्छा होगा 29 क्या बताएगा जो भी income taxable होंगी वो calculate कैसे की जाएंगी जो भी income taxable होंगी वो calculate कैसे की जाएंगी यह बात क्लिर है उसके बाद section 30 से लेके 38 क्या बताएंगे expenditure allowed कौन कौन से खर्चे debit किये जाएंगे 39 not relevant 40 क्या बताएगा expenditure dis allowed कौन कौन से खर्चे debit क्या personal खर्चे होंगे या कुछ business के भी होंगे बिजनस के भी होंगे अगर आप डिफॉल्टर बन गए तो वो बिजनस वाले खर्चे भी डाबीट है ठीकरी उसके बाद section 41 आएगा हमारे सामने section 41 कहेगा recovery of expenditure which was allowed earlier इसका मतलब क्या है ऐसा खर्चा जो पहले allowed हो चुका था उसके बाद अगर उसकी recovery हो रही है उस recovery का treatment क्या होगा section 41 आपको बताएगा example के लिए example के लिए मान लो मेरी कर्याने की दुकान है मेरी कर्याने की दुकान है तो यह अंशु हां अंशु मेरे पास आया तो इसके फादर का भी बिजनस है इनके फादर की भी कर्याने की दुकान है तो इसके फादर आए इसके फादर इसको बेज दिया यार ऐसा कर इसको मैंने पांच लाग खर्पे का समान उधार में दे दिया इसने को खाते में लिखने ना पाप आप से बात कर लेंगे को आप चले जाओ अचा मैंका पूछ के बता दो कब तक दोगे मैं लिख लेता हो नहां पर पेमेंट कब तक अगले महिने की पापा से फोन किया कि इसने के इस पर इसने को आपने स्मान लिया था वो पांच लाखर पर वही ऐसे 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 इसने करी बात तो हो गलत है मैं गलत है ऐसे वैसे क्या 5 लाग क्या समाने लाओ पैसे लाओ इस दिगा सर पैसे न दे दे देंगे और में को समझ में आगा मैं कभी इसका ना काम खराब लग रहा है ये पैसे मुझे देगा नहीं तो सोचके बोला पहले प्रोविजन क्रिएट करूंगा कि मैंने को डाउटफूल है भी पैसे दे का दीयत किया अगर मैंने प्रोविशन क्रियेट किया सोच के बोलेना क्या है इंकम mest में डेबिट या पर फिर हुआ कि एक मिना वोई अब यह अब में अब मुझे लोस वा नहीं हुआ क्या में लोस बिजनस के पीनल में डेबिट कर लूँगा नहीं कर लो मैंने डेबिट कर दी अंशू के नाम से के अंशू के पैसे मेरे बैड़ देट हो गए 5 लाक रुप सोच के वो ना जिस एयर में बैड़ डेट हुआ होगा उस साल के मैंने प्रोफिट 5 लाक से कम हो गए गोर्मेंट ने का लोस हो गया कोई दिकत नहीं डेविट कर ले प्रोफिट कम हो जाएंगे टेक्स कम देदे हमें कोई दिकत नहीं को कि तरह नुकसान हो गया तो कोई दिक हमने कुछ किया ऐसा बड़ी दिकत वाली बात पापा किया के फिर पापा और अंशु को यह दिन बैठे थे दोनों खाली तो एक ध्यान आया कि हमने पांच लाक मारें उस समाने के और पक हो ना हो यह पका उसी चक्कर में हमारे साथ बुरा-बुरा हो रहा है ठीक है हाई ल पांच लाकर पे वह पांच लाकर पे आपके वह दे नहीं पाए था वह गलती हो गये तोबा तोबा हो गया सर यह पांच लाकर पे ना अब प्लीज आम मुझसे ले लो मेरा पूरी क्लास से कोशन है क्या यह पांच लाकर पे बैडेट्स की रिकवरी है या नहीं है हवाज क्या यह recovery taxable होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए section 41 दुवारा पढ़ लो recovery of expenditure which was allowed earlier कि मला ऐसे खर्चे जो पहले तुम allowed कर चुके थे ऐसे खर्चे जो पीडल में debit हो चुके थे उसकी recovery हो रही है उसका treatment क्यों होगा 41 उसकी बात करेगा याद आ रहा है ऐसी ऐसी बात है कुछ हमने सेलरी के अंदर भी की थे ऐसी बात हमने house property के अंदर भी किती section 25a recovery of unrealized rent तो यहां पर गोर्मेंट यह बात कहना चाहिए कि अगर कोई खर्चा पहले तुम्हें debit हो चुका था उसकी recovery अगर होगी तो treatment क्या करेंगे 41 आएगा जी ठीक है उसके बाद 42 नोट रेल इवेंट है अगेन गोर्मेंट ने पावा रख्यों यह हमारे किसी काम के भी है नहीं 43 जो मैं आपको क्या कह रहा था एक चीर मैंने बोली थी कि income tax में खर्चे पेबल बेस पे अलाओड होते हैं यह नोर्मली पेमेंट बेस पे 43 यह बात कहता है 43 कहता है डिडेक्शन पेमेंट बेस देखो क्या लिखा है जो expenditure debit होंगे वो तब होंगे जब वो पेड हो चुके हैं मला पेबल खर्चे नोर्मली income tax में हम डेबिट नहीं करें करेंगे पेड़ खर्चे हम डेबिट करेंगे ठीक है और एक last section 44 presumptive taxation presumptive taxation means क्या छोटे मोड़े business man के लिए scheme एक बात बताओ आपके father का कोई business है किसी का कोई business करता हो कौन कौन जी एक बार हैंडेस करना 1 2 3 4 5 6 7 8 कोई छोटा मोड़ा business है बड़ा business है नहीं मतलब जैसे कई ह इस यहें तरी हो गई उनकी उनकी अग्सम्पीन जिसकी ममलोग छोटी इमड़ी दुकाहन चलो मैं अपना एग्जम्पल लेता होगे वैसे आपके father क्या करते हैं बसनअ है शोप की शिर्गी गपडों की दुकाहन है मेरे फादर की हनलनों की दुकाहने मैंसतों और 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 पेपर के ट्रेडिंग करते हैं मैं पड़ा किसले पूछ रहा हूं कि कल मुझे भी काम पढ़ सकता है रहा है यह इसा नहीं है इसा इसा इन से मैं क्यों कहना चाहरा हूं अब सुना ज्यान से एक बात मिने पता हूं जी आप नोर्मली देखा हो का छोटे मोडे बिजनसमें होत आपने कर दोगर जिस भी गली में आप रहते हो मैं पेहले पहले भी आथा आपको जिस्वी गली में प्रुप लिए उस गली में दुकान होती है फिकांग उस बमकल अंक्ल अंटी बैठे होते हैं वह दूद डाल चावल सब कुछ रखके बैठे हैं उनकी आगे दुकान होत चैप्टर पीजिप पढ़ा पहला दिन था एक्साइटीड हो गया करा आज अंकल के इसने जिकर दूँगा जाते हैं कि मैंने मैंने थोड़ी बहुत टेक्निकल टर्मस बोल दी डेप्रिसेशन अलाउड डिस अलाउड कुछ ऐसी टर्मस मैंने बोल दी बचा चला गया शाम को अपना अंकल के पास मज़े लेने के लिए तो बैसे मम्मी ने काम भी बेज़ा होगा कि बैटे जा एक टोन दूद का लिए तो अंकल अंटी बैठे बज़ूर को बैठे थे साथ 65 साल के दोनों बैठे आपस में बाते कर रहे थे आपस में बैठे थे अब वहां पर पहुंचके तो आपने का अंकल एक टोन दूद का पैकट देना अब आपने अंकल से वैसे बात्ची स्टार्ट कर दी आपने लिए अंकल यह पता है यह जो आपकी दुक्वान में इस ही और गाय आप क्लीम कर सकते हों Summa अंब अगर ऑन ने तों का पैकट लेना है ले निकल यहां से आपक शोचकर greater एक चोटा सा बिजनसमेन क्या जानता है लाउड डिसलाउड के बारे में उसको नहीं बदा सर ना वो सिये के पास जा सकता वो सिये के पास कहां जाएगा सर उसके घर के खरचे उतने ही यह जितने उसकी इंकम है सर आज मिडल क्लास फैमिली जो चोटी दुकान वाला है ना वो सो समय के खरचा करता है आप कभी भी कभी एक नोर्मल दुकान दार पर जाना उसके कोपी पड़ी होगी वहाँ चोटी सी उस पर लिख रहा होगा एक दूद का पैकट 22 रुपे एक दही 28 रुपे पूरा लिखत पाइज चुए मोटे होगे भाज़ो खाखागे वह पतले उतर गए उनके खत्रों ऐसा होते है सर बोत दिक्कत वाली बात है अब सुना दियान से मैं कहना क्या चाहरा हूं तो वहाँ पर चला गया अंशु चला गया अंशु ने बोल दिश्वाटी थार्टी एट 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 पाबुजी टोंट दूद्गा पैकेट ले ने लो यह अलाओ डिसलाओड की बाते मत करो नहीं तो निकल लो आप हमें पता ही नहीं पता ही नहीं अब सुना प्लीज तो फो छोटा बिजनसमेन कहां जाए तो कैसे इंकम निकाले वो मैं जिस जो जिसके टर्नोवर ही कुछ पचास लाग टेव्र है साथ लग टेवर है असी लग टेवर है एक करोड़ टेट तन जादा नहीं होती आपको लग रहा है एक क्रोड़ सुनने में आर लक्ष्मी में और मॉमोज वाला भी 50 लाग फरानर होगा ई-सर आप शाम को रहागा और मंद्र की मंदिर की मैं जैसे बैसे हिसलों पुंता है दर दज बार नंबर नंबर आपका दस मीन बाद नंते हैं जैसे पता ही वह लासी पीडाना मुझे एक बिन मुझे मोमस भाले ने पता है मोमस खाने के नुक्सान भी होते हैं करें इतने मोमस खाते हैं यह आप मैंने पहले बताया था इतने लोग मोमस खा रहें इतनी अब सोच के बोलना कितनी उसके टर्नोवर होगी तो 50 लाग आज की तर्म दिल्ली में कोई बड़ी अब गोर्मेंट गई उस अंकल के पास अंकल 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 घवराओं मत आप टेंशन मत लो इसने क्या बोला अच्छा लगवर समझ में कुछ नहीं आया यह कुछ बोल रहा था अलाउड डिसलाउड की बातें कर रहा था बट मेरे पल्ले नहीं पड़ी अब तुम बताओ कि तुम क्या कहना चाते हो सुनना जी अब गोर्मेंट यह बत कहना चाती है अंकल अगर आपकी तर्नोवर दो करोड तक है कितनी है अंकल अगर आपकी तर्नोवर दो करोड तक है तो जितनी भी आपकी तर्नोवर है ना हम उसका आठ परसेंट इंकम माल लेंगे हम 92 परसेंट खर्चा मालनेंगे आपका 92 परसेंट देख रों कि इतना खर्चा होता होगा नहीं बट गोर्मेंट के लिए हम मालनेंगे और अंकल कोई खर्चा लाउड नी कोई डिस लाउड नी कोई बुक्स अपकांट्स नी कुछ नी कराना अगर तो तो जितने चोटे-मोटे बिजनसमे अगर चोटे-मोटे प्रफेशनल लो उनके लिए भी स्कीम है सेक्शन 44 के अंदर और आपको आपको आपने देखाओगा और हर दुकान के भार पे टीम गूगल पे के वह स्कैनर लगे हुआ क्यों किस लिए लगे हैं ओनलाइन पेमेंट कर सको किस लिए क्योंकि अब सोचके बोलना आज एक अंकल आंटी जो गली में बैठे हैं उनके पूरे साल में 50 लाग की टर्नवर होती हैं अगर यह सारी टर्नवर कैश में तो इसका आठ परसेंट कितनी इंकम बनेगी चार लाग चार लाग अगर इस पचास लाग में से अंकल आंटी बोले हैं कि बेड़े 20 लाग तो मेरे अकाउंट में आए हैं कोई पेटियम कर गया कोई गूगल पे कर गया कोई अकाउंट ट्रांसफर कर गया 20 लाग तो टोटल पूरे साल के हैं और 30 लाग कैश में तो 20 लाग का 6% 30 लाग का 8% यह इंकम बनेगी तो आज आपने बोले ना क्या खतम कर देंगे ऐसे के खतम हो जाएगा मार्किट से कैश हो जाएगा सिरफ ओनलाइन काम चलेगा और बैंकों में देख लो बैंकों में कैश होता ही नी अभी 10 लाग रवे बैंक से कैश निकलवाने के लिए चले गया हमारी फैकल्टी यहां पर मेरे साथ पढ़ाती है वह क तक दश्दार की बैंक पैंशना यह दश्दार पे देना बस वो आप में से कितने लोगों कि फादर डेली जाते होंगा इंग में नहीं जूरती नहीं है डंक का है मुबाइल में अ कि पेटियम करो एंधिकरों आउएफिश करो किसी को पेटेबं कर दूमिन पर बढ़ी पेट्यम कर नीज पार स्केंदर क्लिफ ठीछ कर रहा हूं ऑप लिए यूपियर उपियर्मेंट का है तो कैस्क रिक्वाइरमेंट ही और गुवर्मेंट के लिए कितना बढ़ी है है थे लाइन में लगते टेंज आसे दस्बार करते थे उसके बाद जाके फिर वाहतेसे यह यह कित है उर्चा है लुए माजा है गुमों के प्र टिदो आप में सिरा खेंटे-छे होंग आर ऊललाइन पेमेंट करते तो वो कैश्वाला जमाने ही खतम तभी गौर्मेंट ओनलाइन को प्रमोट कर रही है कि आप ओनलाइन करोगे 6% है नहीं तो 8% है यह बिजनस की इंकम मानेंगे तो यह सेक्षन है PGP के इंदर जी अब बताओ जी फ्लो कैसे चल रहा है ब्लोक कितने ब्लोक मनें पहले मैं ब्ल साथ पार्ट में चेप्टर बटा हुए है PGP का चेप्टर साथ पार्ट में बटा हुए है अम एको सातों पार्ट पहले अलगलग बताओ ट्वंटी एक है ऐसा निस सरफ सेक्षन पहले 28 29 30 से लेके 38 फिर 40 41 43 44 यह साथ ब्लोक है जी यह साथ ब्लोक है अब बताओ 28 की हेडिं क्या बताएगा क्वागी ऑंटी नाइन क्या बताएगा इस चैप्टर में टेक्सेबल होगी वो कम्प्यूट कैसे थो इंकम इस टैप्सेप्टर में टैक्साबल होगी वो एक挺 चाजाएगी वह और पालर कौन कौन से खर्चे P&L में debit होंगे उसके बाद 40 क्या बताएगा कौन कौन से खर्चे P&L में debit नहीं होंगे 41 क्या बताएगा recovery of expenditure which was allowed earlier जो पहले खर्चे allowed हो चुके थे उसकी recovery अगर होगी तो treatment क्या होगा 42 नोरल इवेंट है 43 deduction on payment basis और 44 क्या बताएगा presumptive taxation छोटे मोटे businessman के लिए क्या scheme है यह सारी बाते 44 में निकल के आती है ठीक है रही तो आज जितने छोटे मोटे बिजनसमेन है जितने professional हैं वो सब section 44 की scheme ले सकते हैं बस यह बात ध्यान दो जो जो यह बात क्लिर है तो अब एक बार थोड़ा सा लिखना स्टार्ट करो चैप्टर के heading डालो जो करो जो जud कर्का करो जो ह। कर दो झाल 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 इस पर मैं कुछ सेक्शन हाईलेट कर रहा हूँ वो मोस्त इंपोर्टेंट आप उसको लग साईलेट कर लेना जा चैप्टर नंबर 6 आई आपकी बुक में हैं जी यह सारे लिखने लिखने सारे हैं जो मैं हाईलेट कर रहा हूँ यह मोस्त इंपोर्टेंट है मला स्लाइड वन तो सारे इंपोर्टेंट है अब यह माल लो बुक में तो बुक कर लेव से लिखने पोर्टेंट हैं मला स्लाइब भी कर रहा हूँ लिखना समय टो देक वग 이쪽 लिखने जिखने कर लेस सारे इंपान बुयां मला क्रा वा मम मैं है मला jużैँ भी और संप Fr से लnh बग कांपे 31 explanation 1 explanation 1 to section 32 explanation 5 to section 32 यह हाईलेटीड वाले इम्पोर्टेंट है जी यहाँ पर 28-44 dB कर दूंपर एसे मत लिखो ऐसे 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 लिखो हाँ इस आप भी इस तरह से लिखना था कि मैं उपर करता रहूं क्योंकि ऐसे लिखो गए तो फिर रुखना पड़ेगा न मुझे मैं इस तरह से लिखो ता कि मैं थोड़ा थोड़ा ऐसे उपर करता रहूं न हाँ रूल टैन डबल ए आर का मतलब रूल है जी जहां पर आर लिखा होगा वो रूल है विजू एक्श्टा से लिखा अठीज़ ए्यू एक्श्टा प्रोविजू एक्श्टा होगा रूल रूल नमबर टेन डबल है explanation 1 explanation 5 G explanation exp का मतलब है explanation explanation क्कुर क्कॉर कर के तू οπο जКА जिसी जब बचके और को गय जेंग झाल झाल हाँ जी इसमें चार है क्या चीर हाँ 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 ये सारे इसके साथ ही है अच्छा उपर तीन आपने बनाई होंगी नीचे चार हो गई होंगी तीन में बनाता ना पांच्छा स्लाइड बन जाती सेक्षन के आप घवरा जाते आप एक्स्वानेशन टू सेक्षन थर्टी टू वन वन और फाइव कहां पे वो थर्टी सेवन की एक्स्वानेशन यह सेक्षन थर्टी सेवन के एक्स्वानेशन है वो सेक्षन थर्टी टू की है सेक्षन दोनों लग लग है ना सारे ने हुए हैं कुछ थोड़े बोट तो बचे ही हुए है वाना हूं वाना हूं कैसे ला रहे हो ना लाग यह है इसके बाद एको यह स्लाइड हाँ यहाँ पर खत्म है शड़ी कर दो तो अच्छे है ना ये दख्खो आरहा है ना विंग कैसे तो ऐसे ही लिखो ना आप ऐसे क्यों ही लिख रहे तो अभी स्टार्ट कर दो ना लाइक अभी उसके साइड में वो लिख लो ना है ना लाइक दो मिनिट कहां पे उपर ऐसे अभी हाइलेट नहीं किया अभी रुको फिर पहले लिख लो एक बार बार आप लाइब अभी लूब लिख लो वो लिख लो लो धवा है वो उवेख लोगज किया झाल है कि यह करोस मार देना इसको सिरफ एक बार पढ़ाओंगा बढ़ हमारे स्लेवर्स में निये वाल पॉइंट कुछ निकुछ अभी कटवा दूँगा यह बदा बच्चा करहा पहले काटने बदा दो कि यह बच्चा करुछ निकुछ नियुछ तो निकुछ निकुछ तो नियुछ तो टोटल इंकम टेक्स में पूरे फोर्टी ए नाइन है चलो जी को इडिए माँ ओर को थैघ फोर्टी फोरबी है ये फोर्टी-फॉर बेबी bira 44 ट्रिपल बेबी चैसे नाम सोचते हैं अब अग outta This Series में लेके आना है तो इस को कॉंटीनु करेंगे ना कि मतलब बीबी ए फिर बीबी ए बी कर देंगे फिर बीबी ए ऐसे कर देंगे उसी सिक्वेंस में रहेंगे ना वो तो क्योंकि एक्शुल में ये सारे सेक्शन जो है फोरन टेक्सेशन के हैं इसलिए आपस में यह हुई कौन साइए है हो गया जी तो ये सारे सेक्शन है इस चैप्टर में जो हमें कम्प्लीट करने है जी बस ये लिख लो फिर भी बस जी इस चैप्टर के नहीं है बड़ के साथ हम करेंगे रूल एट दी और सेक्शन फोर्टीन है नहीं लिख लो आप सेक्शन फोर्टी फोर बी बेबी बी बी यह और टिपल बेबी देने जी चलो जी इसको मैं अटा रहा हूं जी अब मैं फोर्टी फोर बी बी यह फोर्टी फोर टिपल बी हटा चुका हूं जी यह फोर्टी फोर बी फोर्टी फोर बी बी फोर्टी फोर बी बी यह फोर्टी फोर टिपल बेबी चलो जी अब एक बार फटा बट से देख लो हाईलेट अपने कौन-कौन से की हैं कौन-कौन से नहीं की फटा बट से दो मिंट लगाओ करो उसको जल्दी कर दो सेगंड स्लाइड चलो जी ठीक है जी ये हाईलाइट वाले हमें ये करने में ये नहीं करा करने हमें सारे ही है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है इसमें से एक्जाम में फ्रिक्वेंटली कोशन बनते रहते हैं चलो जी साथ साथ हाईलेट क्यों नहीं किया थे आपने साथ साथ में हाईलेट नहीं किया ना बच्चों ने फिर स्टाट कर दी अब घर जा के फिर चलो लो जी ठीक है नहीं चलो अब ये सारे के सारे प्रोवीजन है अब लिखो यहां पे जी लिखो जी हैडिंग डालना होरीजोंटल बनाना जी डाइगराम हो तो रेड प्जी बच्चेप्टर फ्लो ओफ प्जी बच्चेप्टर ठीक है ली बच्चेप्टर Categories of Sections covered under PGVP साथ कैटिग्री बनाओ साथ कैटिग्री बनाओ कैटिग्री बन कैटिग्री 4 कैटिग्री 5 कैटिग्री 7 कैटिग्री 1 में है Section 28 29 30 से लेके 38 40 41 43 44 यह कैटिग्री है जी जो Sections नमारे PGP में cover है कैटिग्री 1 जो है Charging Section Charging Section यह हमें क्या बताएगा कौन कौन सी इंकम PGP Head में Taxable होंगी कौन कौन सी इंकम PGP Head में Taxable होंगी यह Section 28 हमें बताएगा जी ठीक है री 29 है How to compute PGP PGP Income Joby Income Joby Income PGP Head में Taxable होंगी वो Compute कैसे की जाएंगी जो भी इंकम इस चैप्टर में Taxable होंगी वो Compute कैसे की जाएंगी वो सारी बाते 29 में होंगी उसको निकालने का Pattern क्या होगा उसको निकालने का तरिका क्या होगा 30 से लेके 38 Expenditure Allowed कौन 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 से Expenditure P&L में Debit किये जाएंगे तरिक जाएंगे कौन कौन से ऐसे खरचे हैं जो P&L में Debit किये जाएंगे कौन कौन से ऐसे खर्चें हैं जो P&L में डेबिट किया जाएंगे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक से लेगे 38 सर प्लीज पोडियूम के साइड में शिफ्ट हो जाओ विजीबल नहीं है बोड कौन सा कि यह बना है अच्छा में दो जाओ ठीक है ठीक है ओके जी उसके बास सेक्शन फोर्टी एक्सपेंडिचर डिसलाओ जी एक्सपेंडिचर डिसलो में कौन कौन से एक्सपेंडिचर प्येंडल में डैबिट नहीं किये जाएंगे कौन-कौन से ऐसे expenditure हैं जो P&L में debit नहीं किये जाएंगे कौन-कौन से ऐसे expenditure होंगे जो P&L में debit नहीं किये जाएंगे Section 41 Recovery of expenditure Allowed Earlier जो expenditure P&L में debit हो चुके थे जो expenditure P&L में debit हो चुके थे उनकी recovery पर क्या treatment होगा जो expenditure पहले P&L में debit हो चुके थे उनकी recovery पर क्या treatment होगा Section 41 आपको बताएगा 43 Deduction Allowed on Payment basis Normally Income Tax में expenditure तभी debit होंगे जब वो actually paid होंगे जिए नोर्मली इंकम टेक्स में अइक्सेटमे होंगे जब वो actually paid होंगे जिए नोर्मली इंकम टेक्समे expenditure तभी debit होंगे जब वो actually paid होंगे जिए धी गहनी 44 last section presumptive taxation normally income tax expenditure तभी debit होंगे जब वो actually paid होंगे 44 presumptive taxation special scheme for small businessmen or professional special scheme for small businessmen or professional special scheme for small businessmen or professional ये आपके 7 category है sections के जिस तरह से पढ़ना है तो जब भी मैं section start कराऊंगा आपके दिमाग में click होना चाहिए कि इन section में क्या पढ़ने को मिलेगा जिए दन है जी साथ category जिनके हो चुके हैं एक बार फरवर से बोल दो साथ category कौन कौन सी है जी एक तो 28 29 उसके बाद 30 से लेके 38 उसके बाद 40 फिर 41 फिर 43 फिर 44 28 की heading क्या है चार्डिंग section क्या बताएगा कौन कौन से income इस chapter में taxable होंगी 29 क्या बताएगा how to compute PGVP की income मतलब कि जो भी income taxable होंगी वो compute कैसे की जाएगी वो सारी बाते 29 की है फिर 30 से लेके 38 क्या है expenditure allowed की कौन कौन से खर्चे penal में debit किये जाएगे फिर 40 किसके री expenditure disallowed की कौन कौन से expenditure penal में debit नहीं किये जाएगे 41 क्या है recovery of expenditure allowed earlier जो पहले खर्चे penal में debit हो चुके है उसके बाद अगर उसकी recovery होगी तो treatment क्या होगा 41 बताएगा special scheme for small businessmen और professional ये सारी बातें आपके निकल के आती है done है जी इसमें को लिक्कत तो नहीं है चलो इधर सुना ध्यान से खटा दो जी चलो एक बाद लिखो इसको फिर वट फट done है जी चलो मैं लोग कर रहा हूं जी इसको मैं हटा रहा हूं जी इधर देखो जान से प्लीज बात चीतनी जी अब एक बात मुझे सोच के बताओ जी एक बात सोच के बताओ अब सबसे पहला section जो है जो मैं start करने वो section number 28 है जी चीग है नी अब कोन कोन सी income इस चेप्टर में टेक्सेबल है बला कोन कोन सी इक बात में टेक्सेबल होंगी कोन कोन सी केटिगरी होंगी सबसे पहले हम वो देखने जा रहे है section number 28 ठीक है एक बार आप बुक पे आजाओ जी एक बार बुक पे आओ section number 28 open कर लेते हैं जी टू वन्टू जी पेस नमबर 212 पेस नमबर 212 जी पेस नमबर 212 जी पेस नमबर 212 ठीक है एंगी अब एक बार चक करना सबसे पहला point एक बार section number 28 पेस नमबर 212 पे 28 की heading बोलना क्या लिखिया चान एक section अब उसका point number तो और वन जो है ना उससे पहले उपर एक लाइन लिखे देख ना क्या लिखा है। दी वेरियस इंकम ओफ दो सो बारह। दी वेरियस आइटमस ओफ इंकम चार्जेबल टूटक्स एस इंकम अंडर दी हेड़ पीजी बीप ए आर एस अंडर। मलब वो कहरें कि various items of income chargeable to tax unread PGP are as under कौन कौन से income या पर taxable होंगी अब आप नीचे बताने जा रहे हैं सबसे पहला क्या कहरें income from business or profession यह तो बिलकुल basic बात है यह तो बिलकुल basic बात है अब थोटा सागे पढ़ना क्या लिखा है income arising to any person by way of profit and gain from the business or profession carried on by him at any time during the previous year इसका मतलब क्या है मेरा पूरी क्लास से question है मेरा पूरी क्लास से question है line यह आपके सामने है आप मुझे पढ़के answer दोगे मेरा question यह निकल के आ रहा है अगर कोई individual business carry कर रहा है उसकी income taxable कहा पे होगी कहा पे होगी बीजएप अगर एक H.E.F. business carry कर रहा है taxable कहां पे होगी एक बार द्वारा पूछ लेता हूं question अगर एक individual business carry कर रहा है taxable कहां पे होगी अगर एक H.E.F. business carry करेगा taxable कहां पे होगी PGP अगर एक company business carry करेगी partnership firm carry करेगी local authority carry करेगी क्यूं वहाँ पे कहां लिखा है any person पहली बात तो यह it means अगर कोई भी person business carry करेगा ना उसकी taxability PGP के अंदर है मतलब चाहिए वो individual है H.E.F. company है firm है A.O.P. है B.O.I. है A.J.P. है local authority society कोई भी है अगर कोई business carry करेगा उसकी taxability यहाँ पे है यह बत क्लिर है, चलू एक बात में सोच के बताऊ सर, माल लो एक person है Mr. X Mr. X ने न Mr. X ने क्या हुआ वगी trade fair लगता है तो trade fair कितने दिन का होता है सब्सकार, निहादे अब लूक्षमर्ट 14-15 देस का होता है अब 14 दिन का जो trade fair होता है तो Mr. X ने क्या किया उस trade fair के अंदर ना 14 दिन के लिए एक दुकान लगाई और उस दुकान पे काफे सारे customer है उस customer से उसने income कमाई और इस 14 दिन के लवा पूरे साल में वो कोई business carry नहीं करता बस पूरे साल में इतने ही दिन business carry करता है तो क्या ये income इस chapter में taxable होगी या नहीं होगी येस या नो ऐसा कहा लिखा है वो क्या करे एड एड एनी टाइम डूरिंग दा प्रीवियस यार मादा कोई person प्रीवियस यार के डूरिंग में कितने ही टाइम business carry करेगा ना उसकी taxability यहाँ पे है चाहे वो एक दिन का business carry करे चाहे वो दस दिन करे चाहे पूरे साल करे ये जरूरी नहीं है कि पूरे साल का वो business मैं नो मादा जितने दिन का business होगा उतने दिन में जो income कमाएगा ना वो taxable PGP के अंदर हो तो मुझे अब इस इतनी बात conclude कर दो सबसे पहली बाद इस chapter में कौन सी income taxable करनी है business or profession की कौन carry कर रहा हो कोई भी profession की income यहाँ taxable होगी कौन carry कर रहा हो कोई भी ठीक है जिए अच्छा पूरे साल carry कर रहा हो यहाँ किसी भी time तो किसी भी time कोई person business carry करेगा किसी भी time कोई person profession carry करेगा उसकी income जोगी वो यहाँ पर taxable होगी बस यह बाद ध्यान दो यह बाद conclude करते हूँ जी अब सुना ध्यान से ली अब यह तो एक basic बात थी यह सारे बच्चों को पता है कि business से आने वाल income यहाँ taxable होती है profession से आने वाल income यहाँ taxable होती है बाकी यह है इनको छोड़के बाकी कौन सी income है जो यहाँ taxable होती है अब सुना ध्यान से मैं कहना क्या चाह रहा हूँ एक case तो हमारा यह हो गया यह income यहाँ taxable है अब जो मैं बता रहा हूँ ना अब अब कमाईन यहाँ पर होना चाहिए पूरी क्लास एक बारा लेटो के बैट जए अगले 10-15 मिन अब गौर्मेंट कह रही है कि यह income यहाँ taxable है यह income यहाँ taxable है यह बात समन में आती है अब गौर्मेंट कह रहे हैं इसके इलावा जितने भी तुमारे export incentive है जितने भी तुमारे export incentive है ना वो सारे के सारे incentive भी PGBP में taxable है मलब जितने भी तुमारे export incentive है वो सारे export incentive भी हाँ taxable है अब सुनना ध्यान से आर इंडिया export को बढ़ावा देना चाहता है कम करना चाहता है कम करना चाहता है बच्चे ने बोला export खतम कर दो zero कर दो हम भोत established हो चुगे अपने आपने नालाइक इस दर सुने कोशन सुना कर रहे कोशन सुने कई भागना थोड़ा है मैं जाना थोड़ा कर जाना आपने किसक्वाद नहीं दो मैं भी वेला भी वेले अब अर इंडिया जो है वह export को बढ़ावा देना चाहता है अच्छा export को बढ़ावा इंडिया क्यों देना चाहता है क्योंकि foreign currency इंडिया में आए उससे क्या होगा इंडिया के जी बढ़ेगी आपको बता अभी दिन चार दिन पहले वह को न बृटेन वह बृटेन के प्रेजडेंट थे मैं अभी तीन चार दिन पहले प्राइम मिनिस्टर ते तो अभी मोदी सब मीटिंग उनकी चल रही थी तो अनने करी मुझे यावे बहुत सम्मान मिला मुझे फीलिंग आई ऐसे सचिन तेंदूलकर और ऐसे अमिता बच्चन उसने नाम बोले आप उसकी स्पीर सुनना उसने वजह मुझे मुझे फील अर्द कि मैं सचिन तेंदूलकर हूँ और जमाने गुजरात के अंदर गया जगह जगह मैरे बाड लगे अब उसमें एक्सपोर्ट बहुत जाद है हमारा आप सोच के बोला मतलब आज फोर्णर इंडिया में आना चाहरा है मैंने पहले भी का था इंडिया की इंडिया पर सबकी सारी कंट्री की निगाहियां सर इस टाइम इंडिया होट लाइन में एस चाहिना के पास कोई जाना चा सब्सक्राइब करने लग गया था मुबाइल आठाट सो रुपे के आगे थे वह तो गोर्मेंट ने इंपर्ट ड्यूटी बढ़ा दी तब जाके चाइना ने यहाँ पर समान भेज़ना कम कर दिया कि चाइना के हर घर के अंदर मैंफेक्च्छर बैठें चाइना का समान इत इतना सस्ता क्यों बनता है उसका रीजन है उसके हर घर के अंदर मैंफेक्चरर है सर चाइना के अंदर बच्चा जब पैदा होता है ना तो उस बच्चे को क्या करते हैं टूटावा खिलोना देते हैं चाइना के अंदर बच्चा पैदा हो गया उसको टूटावा खिलोना देंगे फिर बच्चा क्या करेगा उसको हाथ करके कुछ ना कुछ बनाएगा अब सोच के वहना इसको मैं टूटी यह चीज दी तो उसको जोड़े गई ना तो जोड़ेगा स्टार्टिंग से ही उसने जोड़ना सिखा है हर गर के अननर मैंफेक्ट्टर पैदा हो गया कि इंडिया में क्या वगा उसको फिलोन लाएंगे टोड़े इसको तोड़े इसका तोड़े इसकी बाजू तोड़े इसकी गर्दन उखार के बाहर Gehr इसको यहां घोड़े भाई सार्साने मोड़ा के खिलोने कहां से बन गया धियरक अब– अब गारी को देख लो मता ड्राइवर की गदनी खार देंगे छोड़ी चोड़ी कुड़ी आंखे निकाल करें बदेंगे बच्चे एक बात बताओ इंडिया में हम लोगों के क्या सिखा रहे जोड़ना है तोड़ना तोड़ना तोमें फैक्टर कहां से पैदा होंगे इस अगर आपने जोड़ी हुई चीज दी वह तोड़ रहे तो जोड़ना तो सीखी नीजा तो मैंने फैक्ट्र तो आई नीज तो अभी तो कोश ज्यादा बन रही है ना तभी तो मोधी साब कह रहे हैं बहुत पूरे वर्ल्ड में इंडिया ऐसा देश है इसकी यंग और वहां पर बहार वाली कंट्री में यंग निया से इतने बहार वाली कमने बूरे लोग जादें तो आज पावर किसके अंदर होगी यंग के अदर तभी लोग इंडिया को देख रहे हैं यहां पर 24 में बीस गंटे काम करवालों लोगों से ठकते ही नहीं आब सुना द्या परन करना न तो इंडिया इंडियान गोर्मेंट कहती है बाइसा desirable करो और हम अगर तुम आपसे पूर्ट करोगे ना हम उन्हार पहुत क्यों करें उसको इंसेंटिव हर एक आपनी को फाइदा चाहिए। कि मैं से कूछ ओछ घर लहां है आप से डिगरी अगर क्यों कर रहे हो किया रीजन आपका है आज अगर को जणो कर ने कि यह कर रहे हैं क्या प्रते अनको का कि आधर बॉलेंगे मेरे पापा का ड्रीम है सपने पूरे करने उन को रहिए पैस पापा का ड्रीम भी पहसे ग्वाएगा बच्छा लिए इंजिए हे बड़िए अच्छी बद में डारग किम ये बैंज एंट हो अपने घरों और अपनी गारीं और क्या ज़िए इंसान बहुते ना कॉई लगर बनेलिव एखिंद एकर बनेको आप लगाуд पैसे ला इदर भाई सिंब तक आप करोगे काम तो में लिए पैसा ही है ना तो सिंबल सी बात यह निकल क्या रही है और हर exporter कहता है कि भाई साथ एक्सपोर्ट तो मैं कर दूंगा मुझे बदले में क्या मिलेगा तो गौर्मनेंगा ठीक है आप एक्सपोर्ट करो हम तुम्हें सेंटी देंगे आज हर exporter को पांच इंसेंटी मिलते हैं नाम याद करने अपने अर्वर एक्सपोर्टर को पांच इंसेंटी मिलते हैं सबसे पहला इंसेंटी मिलता है CCS that is cash compensatory support दुवारा बोलो तो CCS फुल फों क्या हो गई पहला इंसेंटी तो ये मिलता है दूसरा इंसेंटी मिलते है DBK that is duty drawback बोलो फिर बोलो फिर बोलो अब दोनों का नाम क्या था cash compensatory support और duty drawback इंसेंटी तीसरा इंसेंटी मिलता एक्सपोर्टर को IEL that is import entitlement license import entitlement license agla incentive मिलते DFRC that is duty free replenishment certificate duty free replenishment certificate or firek benefit मिलते DEPB duty entitlement passbook duty entitlement passbook अब सुनना ये पांच incentive होते के हैं नाम को हमने full form तब पढ़ ली इसका मतलब क्या है अब सुनना ज्यांसे मैं कहना क्या चाहरा हूं मान दो सर मैं इंडिया का requirement होती है तो calculator की requirement होती है चाहिना ने ये बात देख ली अब चाहिना करें हमारा सोका बन ही निया हमारा सोका बन ही निया वह सोका बेच रहे हमारा सोका नहीं बन रहए तो . तो government of India ने का भाई एत्रह इंपोर्ट बढ़ गर क्या करें तो उसने का सर करें क्या भै हमारा तो यहां सोका बनी रहा उसने का बन रहा है उसने का बन रहा है उसने का हमारा जो बन रहा है वह देड़ सो रुपे का बन रहा है अब अगर देड़ सो रुपे का हमारा बन रहा तो दो सोका बेचेंगे वह सोका बेचेंगे हम बताओ क्या करें हमारे इतने का नहीं बन है उसका केल्कुलेटर जा रहा है कि तुम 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 तो टैलेंट नहीं है उसने का टैलेंट तो है बड़ सर्ट टाइम लगेगा ना हमारी क्वालिटी अच्छी होते एक बताना आज अगर यहां पर लिखा है मेड इन चाइना सो रुपर का कैल्कुलेटर एक मतलब क्या कि में कम चलेगी वह दिमाग में बैक चुका है कि चाइनीश रहा क्या कम चलेगी तो अब जब गुडविल खराब हो चुकी है तो इंडिया की चीरे मेड इन इंडिया सेम प्राइस पर है मैं यहीं लूगा अगर 110 रुपे का भी होगा ना तो बिए इंडिया का अधर करोगे आपके दिमाग में बोस्कुरा होगा कि इंडिया का है यहां बने सएच चलेगा और मोदी साथ वैसे कह रहे हैं बार बार वोकल फोर लोकल एक लाइन सुनिए ना वोकल फोर लोकल वोकल क्या कि तो यहां का बना हुआ समाना उसके लिए वोकल बने और आप य और चाइना बहार भेज रहा है 100 पेका तो हम बताओ कैसे बेजें तो गोर्मेंट ने का ठीक ऐसा करो देड़ सो का तुमारा बन रहा है यह पकड़ो यह 75 पे हमसे लो यह 75 पैसे मेरे मार लेते हैं नालाइक हाँ बैडडर्स रिकवर कहा हुए वो तो गिल्ट फील होई तब रिकवर हुए ना ने तो तुम देने को त्यार ही नहीं थे अगर तुम्हें गिल्ट फील ना होती ही तुम तो मार सुके तो मेरे पैसे इदा देखो नहीं बचा फिल्प उसके बाद भी कह रहा है ला पैसे और मारता हूं पैसे में भी तुमारे इदा देखो जैंस से अब सुना जैंस धी तो गुटैंब ऐसे कर यह 75 रपे ले अब सौच के बोला गुटैंट निपार आप लेले अब मुझे कितने का पड़ा पढ़ रहा है चाइना वाले सोर्वेका कर रहे हैं तो क्या मैं आप एक्सपोर्ट कर पाऊंगा नहीं कर भाऊंगा इसको बोलते हैं cash compensator support माला आज कुछ प्रोड़क्ट ऐसे हैं जो गोर्मेंट कहते हैं तुम एक्सपोर्ट करो हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे इसकी कोस्ट कम करने के लिए यह सारी बाते ना डिटेल में आपकी कस्टम के अंदर आएंगी क्योंकि सारे जितने भी इंसेंटिव हैं मैंने क्या बोल इक्सपोर्ट करोंगे पहला बैब्लिक्ट है डूसरा डिविटी ड्रो भत का मतलब क्या होता है नाम से ही लग रहे हैं डूटी ड्रो बैक मतलब ड्यूटी का वापिस आजाना डूटी का है अब सुनना जैसे मालो मैंने बाहर से ना कोई समान इंपोर्ट किया मैंने बाहर से कोई समान इंपोर्ट किया तो इंपोर्ट पर मैंने क्या पे की होगी इंपोर्ट ड्यूटी पे की होगी, मालना मैंने बहार से बोटल इंपोर्ट की, इस बोटल पर मैंने इंपोर्ट ड्यूटी पे की, अब गोर्मेंट केते हैं विवेक, अगर तो इस बोटल को ना बहार एक्सपोर्ट कर देगा, तुने बहार से इंपोर्ट की, तुने कौन सी मेरी import duty वापिस मिल गई नहीं मिल गई that is a duty drawback duty drawback का मतलब ही होता है government कहती है कि अगर कोई exporter है अगर वो समान export कर रहा है और उसने इसकी import पे कोई भी duty पे की होगी ना वो सारी हम लोटा देंगे उसको हम उसे duty import पे नहीं लेंगे रीजन उसने वो समान export कर दिया अब आप सुनना अगर वो import duty मुझे वापिस नहीं करते तो क्या मेरी cost नहीं बढ़ जाती मैं करको अपना price बढ़ाता क्योंकि मैं कहां से अपनी जब से पे करता है customer से चार्ज करता प्राइज बढ़ाता है एक बाहरवालें को दिक्कत आती पो इंडिया से लेते ही न तो गौर्मेन ने गा भाई उस duty को न अपनी cost मेंड मत कर हम तुझे वो duty वापिस कर देंगे क्योंकि तो export कर रहे है तो second incentive कौन सा हो गया duty पहला कौन सा था दूसरा कौन से तीसरा निकल क्या रहे है import entitlement license आपको example लेता हूं आरे हिंडिया का हनी इंडिया का हनी वर्ल्ड वाइड फेमस है आपको शहर पता हो यो यो हनी सिंग नहीं कह रहा है समझे ना हनी मतलब शहद हनी मतलब शहद कर अब लगए इंडिया के मसाले पूरे वर्ल्ड गेंदर फेमस है और इंडिया के मसालों ने ही बचाया को ना से और हर घर में गरम अब इतनी स्पाइसी सब्जी फोर्नर निकाते उनकी जीब सड़ जाती है अब इसे अटक जाएंगे वह और हमें खिला दो और तरह अब इंडिया के मसाले जो हैं पूरे वर्ल्ड गेंदर फेमस है इंडिया का हनी पूरे वर्ल्ड केंदर फेमस है अब कुछ गुड्स ऐसे हैं जो गोर्ड्मेंट कहती है ऐइए एकस्पोर्ट ओने चाहिए रीजं इंडिया के जैसे सुनों समझों इतर द्यान से ना लाजचा समझो इस्म इंडिया के फ्लीज फ्लीज इंडिया केigiely मसाले वर्ल्ड इंडिया गोर्मेंट चाहती है कि ये ये मसाले एकस्पोस होने चाहिए साथ कभी देखना पूरे वर्ड में इंडिया के रैसे खाने का टेस्ट नहीं मिलेगा आप कहीं भी चल जाओगे यह टेस्ट आएगा ही नहीं आपको पूरे उर्ड में टाटा सील कंपपनी का इंडिया का एंडिया का पूरे थी परसेंट एक्सपोर्ट होता है पूरे वर्ड में टाडा सेल कमटिंगा स्टील आरहा है इतना वल्ड वाइट फैमस है पूरे रीजन उसकी क्वालिटी ती नहीं बढ़िया है ताडा सिर्का फेमस इसलिए है और पूरे वल्ड में ही नहीं वो चीजो इंडिया के नदर है अब सुनना तो गोर्बन केते हैं विवेक आज अगर मान दो जैसे गोर्ज़मेंगते हैं रहा है मैं यह उसना करी राज मासाल ओसातक है ऐसा करो एक्सपोर्ट करो तो ऐस तो एक साल में एक साल में 100 लाग खरपे का एक्सपोर्ट करोगे तो हम तुमें 10% का इंपोर्ट एंटाइटल्मेंट लाइसेंस दे देंगे अगर तुम द्वारा बॉल लाइन एक्सपोर्ट करोगे तो हम तुमें 10% का लाइसेंस दे देंगे अब इस license का मतलब क्या है अगर मानलों मैंने 120 लाग खरपे के मसाले एक्सपोर्ट की है तुम इने कितने का license मिल जाएगा 12 लाग का 12 का मैं करूंगा क्या इसका तो गोवर्मेंट के दिए विवेक 12 लाग खरपे का license जो तुझे मिला इसका मतलब यह है इतनी value का अगर तु इ एक्सपोर्ट करने पर मुझे किसका फाइदा हो गया import duty मेरी एक्सम्ट हो रही है किसमें उसमें तो ड्यूटी दे चुके हो वो ड्यूटी वापीस मिल रही आपको डिकान और पहली बात मैं क्लियर कर दूँँ यह पांचो इंसेंटिव एक गुट्स पर निया अलग या अ कोई राइस पे है कोई मसालों पे कोई शुगर पे है कोई सटील पे है कोई आर Miguel उस्ट पे अब जेक अज कनरच के ज़िए ठाएंपटर्टिष मैं सब्सेल्टिव होते की हैं तो संतर आजमा अब यह अब यह प्लीस आभ उन इंप्रट एंटाइडलमाई लाइसेंस और ट्यूटी यह तीनों की तिनों एक चीज यह तिनों ये बात कहती है अगर आप export करोगे इस target से उपर तो हम तुम्हें इतने परसंट का license दे देंगे इतने परसंट का certificate दे देंगे इतने परसंट की passbook देंगे मैं करें मैं करूंगा क्या करें जब तुम import करोगे न तुतनी वेली पर ड्यूटी पी मत करना अंशू था अंशू निमाल्यों मसाले export किए 120 लाक के गॉर्मन ने का अंशू 100 लाक से उपर मसाले export करोगे 10 परख़ंद का license ले लिना अंशू कितने मसाले export कर दी कितने का license मिल जा इस बाराँ लाक का मतलब क्या अंशू बाराँ लाक पर import duty पे अंशू कह रहा है भाई साब मैं तो यह पास्वुक मेंने किस काम के है क्योंकि यूज कब होंगी मैं तो इंपोर्ट नी करता तो अगर मैं इंपोर्ट नी करता तो मुझे का इंसेंटी मिला गोर्णने का तू नी करता कोई और तो करता होगा तो जो इंपोर्ट करता है उसको तो लाइसेंस बेच दे उसको तो ल कि आपको license मिला कोष्ट कितनी है तो जितने का बेच होगे क्या सारा profit होगा नियोगा अब government कहती है यह जितने incentive हमने दिए ना यह सारे taxable हैं Underhead PGPP जितने incentive हमने दिए हैं यह सारे taxable Underhead बच्चा क्या तक फिर क्या मिला फिर क्या मिला एक तरफ तो कह रहे हैं इंसेंटिव और दूसरे तरफ कह रहे हैं मिला याद करो परक्यूसिट आपको मैंने परक्यूसिट के अंदर भी आप समझाई थी कि टेक्सेबल होने का मतलब यह नहीं होता पैसा वापिस कर देना टेक्सेबल होने का मतलब यह होता है उस इंकम पे टेक्स देना वस सोच के बताना जी आज अंशु को 12 लाग रवे का लाइसेंस मिला अंशु की 12 लाग की इंपोर्ट डूट एक्जम्ट हो गई एक्जम्ट हो गई तो अंशु को फाइदा कितने का हुआ 12 लाग तो क्या ये फाइदा एक तरह की इंकम है या नहीं है तो गुर्मन के यह अंशु 12 लाग तेरी है बट इस 12 लाग पर जो टेक्स बनेगा वो हम लेंगे तुurity लागी वह भ्याट बनता होग वह एक लाद ने तिरु आप ले थाक्स फाइदा हो रहा है यह फाइदा सभ कम ने हो तो फायदा पर एक इंकम है तो टेक्सम लेंगे बच्चा गया रहा है पीजी बीप में क्यों कर रहे हो आप खुद बताओ क्यों कर रहे हो क्या ये incentive during the business मिले है नहीं मिले तो टेक्सेबल भी काऊंगे PGP के अंदर चाहिए तो पांच export incentive हमें taxable कहां पर करने है नाम बलो दुबारा से duty free replacement certificate duty entitlement pass book दुबारा बलो जी cash compensatory support उसके बाद import entitlement license duty free replacement duty entitlement pass book बताओ जी पांचो के नाम नहीं मैं service support आदे बच्चे लिप सिंग कर रहे थे मैंने देखा था आदे बच्चे एक बचा वोल रहा पता ही नहीं क्या चल रहा है हां जी बताओ जी cash compensating support है compensatory support duty free duty entitlement pass book चलो बहुत बढ़िया है very good बहुत बढ़िया जी बताओ जी बताओ रिंप्लेंशमेंट साइटिविकेट बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया अब यह पीछे देस बचों कि रिगे टीम बैठी है उन्हें यह सभी बता रहा हूं यह मैं को लग रहा है कि लगए कहीं नहीं कि खेलेंगे लोगें खराब करेंगे लिए जाकर आइस बैजब से स्टार्ट हुए है न और जब से इंकम इस फटम हुए यही सीट है इनकी एक एक आधा थोड़े बत एक दिन आगे भी चुरत है दूसरे बस नहीं बताओ जी आप आप पर बहुत बढ़िया वैरे कुडिया इंटैलियंट है बच्चे वैसे जी बता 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 इसले साथ बैठते हैं उदर से वह कमेंटरी चलती है कमेंटरी यहां से वहां पास हो नी पास से वहां चली गई और थोड़ा सा बच्चा दूर बैठ है पास नहीं हो पा रहा जी लास्ट वाला कहां तीसरे पर होना लाए कभी में को तो बीच वाला सुनाई नहीं दिया यह अप सुना दिया अपने लास्ट वाला कह रहा बच्चा यह दो गायब हो गए आई-एल का मतलब के है आई-पी-एल नहीं आई-एल आई-एल आई-ए इंपोर्ट दी-ए-फर-सी फ्री रिम्पलिश्मेंट साइटिविकेट और दी-ए-पी-बी पास्ट पुक चलो बड़ी है जी वेरी गुड जी लास्ट में एक इंपोर्ट है एकस्पेंडिचर लाइसेंस एंटाइटलमेंट लाइसेंस साइटिविकेट एंटाइटलमेंट पास्ट चलो अब एक बार लास्ट टाइम सारे बच्चे बोलेंगे जी कितने इंसेंट्री मिलते हैं कौन कौन से रही जालो बताओ जी पांच एंटाइटलमेंट लाइसेंस एंप्लिंश्मेंट साइटिविकेट एंटाइटलमेंट फास्ट ठीक है चलो बहुत बढ़ी यारी वैरी गुड़ जी आओ जी अब एक बार थोड़ा सा इन को लिखें और फिर आगे चलते हैं जी सेक्शन डालोरी सेक्शन ट्वंटी एट चार्डिंग सेक्शन जी क्या जी तभी टेक्सेबल हो पाएंगे तभी प्रोफिट होगा और बाग की उपर वले दो तो मुझे प्रोफिट होई रही है कि devi के मतलब एकमर दुभारा समझा रहा हूं दीबी के का मतलब लुता है कि जो भी आपने इंपोर्ट पे ड्यूटी के की उस समान को अगर आप एक्सपोर्ट कर दोगे, तो जो भी आपने इंपोर्ट पे ड्यूटी पे कियोगी, वो आपको वापिस मिल जाएगी, उसको बोलते हैं DBK, मैंने बोटल इंपोर्ट की, इस पे इंपोर्ट ड्यूटी दे कर आया, यह सेम बोटल मैंने एक्सपोर्ट कर दी, तो जो मैंने इंडिया में बेशता हूं इंडिया से बाहर बेशता हूं अब गॉर्मेंट करें कि अगर तुम बोटल लेकर आए और यह सेम बोटल तुमने बाहर एक्सपोर्ट कर दी इंडिया में बीना यूज किये तो फिर जो भी तुमने टेक्स पे किया होगा हमसे वापीस लेलो क्यू नहीं नहीं वो तो आपको टेक्स देना पड़ेगा यह थोड़ा एक एक बोटल के चक्कर में गोर्मेंट थोड़ा को लाइसेंस दे रही यहां पर दस बोटल लेंगे हो दस हजार बोटल ही क्यों ना हो परिस्टनल कोई मतलब नहीं है बिजनस को बेनिफिट मिलना चाहिए आप मामिया ताइया चाक्चा पगड़के बैठे वह अपने बोटल वह आ रहे हो उनकी वह काम नहीं चलेगा यहां पर लिकोर यहां पर डिये फार सी का मतलब तीन चिज़ों का मतलब सेम होता है यह तीनों लगलग उर्स पे मिलते हैं यह तीनों यह बात कहते हैं कि जब तुम्हें एक्सपोर्ट करोगे एक लिमिट से उपर तो हम तुम्हें कुछ परसेंट का लाइसने देंगे यह कुछ परसेंट का साइटिविए या पास्वूक उसका फाइदा क्या होगा उतनी वैल्यू का इंपोर्ट एक्जम्ट हो जाएगा अब अगर तुम या अलग लग है वो कि यह चीज यह पॉइंट नंबर रही है आप टू-345 कर लोगे हैं इस इस इना बुक में पॉइंट जो दिये हुआ हैं कि अब नोर्मल लिख्वें आप से यह सेकिंड पॉइंट है यह थर्ड पाइंट है यह फोर पॉइंट फाइफ पाइंट बुक मुप में अलग ना सीरे नंबर आपको देखना नहीं है कि नहीं अलग है वो पॉइंट अलग है यह चार पॉइंट है जो मैंने कठे करवाया अब हमारे पांच पॉइंट हो चुकिया टोटल पहला तो यह है दूसरा तीसरा चोथा पांच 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 यह दूसरा यह जो है यह एक में है यह तिनों लग लग है इनको एक में कमाइन किया हुगा है तो एक पॉइंट तो यह हो गया यह लग हो गया यह लग हो गया तो तीन नहीं इंसेंटिव तो सेम ही है तो सारे एक्सपोर्ट इंसेंटिव ना बुक में अलग लग दे रखें मैंने कम्माइन करवा दिये अगर आप बुक में चेक करोगे आपको बुक में अलग लग दिखेंगे इसकी फुल फॉर्म लिख लेना नहीं सबकी CCS Cash Compensatory Support Mr. VG Exporter है सबस्क्राइक करूं पर फुल फॉर्म लिखो गए CCS Cash Compensatory Support DBK Duty Drawback IEL Import Entitlement License India Mr. VG Exportor and बात कितना करों तो उच्छा है जी है डी पीबी है ड्यूटी एंटाइटलमेंट पास्बुक ड्यूटी फ्री रिंप्लींश्मेंट सैटिपिकेट ग्यूटी आर एपी ल आई एन क्यू यू लिख दू यहां पर कैपिटल गेर में आपने किया था ना रिंप्लींश्मेंट उसके रिया सी यह से लिखो जी यहां पर रिप्लींश्मेंट यह लिखो यहां पर मैं लिखवा देता हूँ अच्छ एर आई एपि एल यी एन आई एस एच एंग आए एंटिंटक्ष्ट बुक में भी लिखे हुए वैसे बुक आपके पास है तो पॉइंट नमबर डीप बेस नमर 213 पर है कि सर हम सेम चीज़ को एक्सपोर्ट क्यों करेंगे क्योंकि आपका बिजनस है ना मेरे बच्चे क्या चीज़ नहीं कोई भी गूट्स अगर आप इंपोर्ट करते हो नो ट्रो मेटिल चाहिए फिनिश गूट्स क्यों नहीं मिलेगा बिल्कुल आप फोरलों में लिखागा बट कस्टम में ऐसा कुछ नहीं है कस्टम में पूरा चैप्टर है ड्यूटी ड्रो बैक का अगर मै ने कोई गूट्स इंपोर्ट किया एज सच वैसे का वैसे अगर मैं एक्सपोर्ट कर दिया मुझे डीबी के मिल जाएगा ठीक है आप फोरलों का उसमें कॉइट यहां बहार से लेकि आपने इंडिया से बाहर भीज़वा दिया तो भी एक्सपोर्ट में कवर है वो तो वो रीम पोट और री एक्सपोर्ट होता है वो और भी स्में कवर होते है। वो रीम पोटो और री एक्सपोर्ट कहा रही हूँ को हो गे यहां तक है आप टोटल छे पॉयंट हमने कवर करनी है pgp केंदर 6. अब ना पात ये छे पाइंट टेक्सेबल हो गए पीजीपी के अंदर अगर गोवर्मेंट को मोटू मेड इन इंडिया है वो प्रमोट हुआ ही नहीं तो इंसेंटिफ भी नहीं मिलना चाहिए ना नहीं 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 एक बात मिने सोचके बताओ बच्चाए बात करें सर मोटू मेड इन इंडि अगए हर बन सकती है अंसरी नोना अब गोवर्मेंट के लिए उस चक्कर में आप एक्सपोर्ट रूग दोके तो सिंबल जी जोचिए बनी नहीं ति आप उसको इंपोर्ट करें करोंगे बैनिफित तो मिलेगा मिलेगा क्योंकि एक्सपोर्ट करने से एक फॉरह द्रीजर् हिख टा दूउं डीए और इंड़ा अब कितने पवेइं हमारे 5 पवर्फ से बोलो 5 पाइंड हमने हो जिए कॉन कॉन से प्रोफी टेक्सेबल हो गई पहला गोगा फिर कों सा हो गया फिर कों से फिर कों से एक्स्पोर्ट इंसेंटिव कितने इह है पांच कॉन-कों से तो पांच इंसेंटिव हो गए और एक उपर वाल हो गया टोटल मिला के आपके सुरी पांच पांच और पांच बना सुरी पांच और छे हैं चीज़ी हो गई जो आपनी हां पर टेक्सेबर हो अच्छा अब सुना ध्यान से अब नेक्स्ट पांट कर रहा हूं जी नेक्स्ट पांट पीजीव में टेक्सेबर क्या होगा एक बात में सोच के बताओ अप्लीस नोटिंग बंद कर दो अगर हो गया तो अच्छी बात है नहीं हुआ तो भी बंद कर दो सिर्फ दस मिन यहां पर द्यान दे दो जी नोटिंग बंद एक बर बिल्कुल इधर सुना यहां से मैं कहना क्या चाहरा हूं सर एक बात में बताओ एक बिजनसमैन है और बिजनसमैन है वो यह चाहता है कि मैं अपना बिजनस बेच दूं और बिजनसमैन बता क्या करता है वो पैन के अंदर जो पैन के अंदर क्या होता है रिफिल्ट होता है ना उसमें जो इंक होती है उस इंक को बनाने का बिजनस है उसका मैं को कंपनी का नाम याद नहीं आ रहा है बहुत बड़ी कंपनी है उसका इंक रिफिल जो है उसको इं बनाती है वह तो पैण नाती है मेली एक कंस नामने या धिया लूग छोड़ को चूर्ब है बाद मैं गुगल पर सब्सक्राइब कोई बात में इतना मेतार वह जरूरी नहीं आई है अचाहरा होग heroin एक बिजनस है एक बिजनस है उसका बिजनस है कि रिफील में जो इंक है उस इंक को बनाने का है और वो कंपनी चाहती है मैं अपना बिजनस बेच दूँ बट मैं ऐसे बेचूं कि सिंगल पैसा भी टेक्स ना देना पड़े तो उसको लगा भई अगर बिजनस बेचूंगी तो अगरे स्लम सेल में नहीं होगा इंडिविजन सेट बेचूंगी तो भी केप्ल गिन में होगा अब वह चाती है मैं ऐसे बेचू हो हुए ना सारे पैसे में एक्जम्ट हो जाएं तो वो किसी प्रोफेशनल के बास गई हमारे पास हमारे पास आई उसने हमसे पूछा रही ऐसे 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 और ऐसे ऐसे हमने का बात तो गलत है अगर हमें टेक्स देना होता फिर तो दिक्कत बात फोड़ी तो हम भी पता है कि हम ऐसा क्या करें कि बिजनस भी बिक जाए पैसे भी आ जाए और टेक्स भी ना लगे मैंने का लिए कोई दिक्कत नहीं मैं का ऐसा करो आप जिस कंपनी को बिजनस बेशना चाहते हो ना उस कंपनी से के एग्रिमेंट कर लो और उस एग्रिमेंट में लिखो कि मैं अगले 400 सालों तक अगले 400 सालों तक मैं ये इंक नहीं बनाऊंगी उसके लिए मुझे 100 लाखर पर दे दो अगले 400 सालों तक ये इंक नहीं बनाऊंगी उसके लिए मुझे 100 लाखर पर दे दो अब सोच के बोलना मैंने एग्रिमेंट में क्या लिखा कि मैं ये काम नहीं करूंगा उसके लिए मुझे 100 लाखर पर दे दो क्या एक तरहां से मैंने बिजनस बेच दिया नहीं बेच दिया मैंने सारे राइट खतम कर दिये 400 साल किसमे देखिए 400 साल मेरे कितने पुष्टे निकल जाएंगी तो मैंने क्या लिखा मैंने का 400 साल तक मैं यह इंक नहीं बनाओंगा उसके लिए मुझे सो लाखर बेदो अब क्या एक तरह से बिजनस मेरा हैंड ओवर हो गया नहीं हो गया येस मेरे हाथ में सो लाखर पर गोर्मेंन ने का टेक्स लगेगा मैं गहां लगेगा क्या बेचा है मैं तो ये कह रहा हूँ कि मैं ये काम नहीं करूँगा उसके लिए मुझे पैसे मिले हैं जी मैं तो को ट्रांसफर ही नहीं किया मैं तो ये काए कि मैं ये बिजनस कहरी नहीं करूँगा उसके लिए मुझे 16 लाखर पे लाओ लोगों ने क्या करना स्टार्ट किया आरे अरे company मारूतिल की मारूतिल कमपनी गारी बनाती है सुरू Game Company लें सुरू Game Company अपना business मारूतिय कमपनी को Know-how का कैसे बेचे Know-how देगी Intangible asset भीकेगी Capargan में उसने कि दलिखा कि अगले 400 सालों तक मैं ये गारी बनाने का फोर्मुला किसी से share नहीं करूंगी उसके लिए मुझे 16 आखर पर देदो अब एक तरहें से क्या वो business बिग्या नहीं बिग्या यह बिग्या मैंने का रही मैं यह काम नहीं करूंगा मैंने का मैं चीज़ शेयर नहीं करूंगा उसके लिए मुझे पैसे लओ अब गोर्मेंट को लगने लगा यार सारे लोग यही काम कर रहे है बिजनस डारेक्टली तो बेच ही नहीं रहे कैसे बेच रहे है एक्रिवेट में लिख रहे है कि इतने साल तक मैं यह काम नहीं करूंगा इसके लिए सो राकर पर लो अगले वाला आदमी भी खुश है ये भी खुश है क्योंकि सो साल, दो साल, तिन सो किसने देखे है महला बिजनस उसका ही हो गया और अगर सारा बिजनस उसका हो गया बिजनस भिक भी गया तो टेक्स भी नहीं लग रहा तो फाइनली गोर्मेंट ने क्या किया सेक्शन ट्वंटी एट में क्लोज इंसर्ट कर दिया कि भाई साब अगर तुम डारेक्टली बिजनस बेचोगे तो तो कैपिटल गिन में टेक्सेबल ही है और अगर तुम कोई बिजनस की एक्टिविटी ना कैरी करने के लिए पैसा लोगे अगर तुम कोई प्रोफेशन ना कैरी करने के लिए पैसा लोगे अगर तुम कुछ ना शेयर करने के लिए पैसा लोगे वो सारा पैसा भी तुम्हारा टेक्सेबल होगा अंडरेड पीजी पी एक बात में सोचके बताना सर बस आगे तो आपको पता ही है अरे इतने तो महां ग्यानिया आप होई है मुझ पर इतना कभी याद भी कर लिया करो कोई बुक से कभी एक टेक्स का ऐसे वर्ड बोल दूँ बढ़ी कभी समाओ मेरेको भी अच्छा लगे सरचार्ज आगे बोना स्टार्ट करतो वह निसना होगे कभी सरफ एक सरचार्ज बोल दिया बच्चे भी चुपोगे सरचार्ज हाँ मैंने सब एक बड्व बोला मुझ पर और मुझ प पूरी थेसिस बन रही है पीएचीडी वाली उसके अंदर पीचीडी करो गया उसके अंदर हाँ इधर कैपिटल गेन का गाना याद है बच्छे चलो इधर सुना जहां से प्लीज जहां सुना तो उसमें सलमान खाने एक डायलोग बोला था कि मुझ पर एक एहसान करना कि पूरा एक मुवी आई थे भी अमिता वचन की जुन्ड एक नहीं मुवी जुन्ड वो पते हमारे पर बनी है नलाय को का जुन्ड यहां बैठा हमारा मुवी के साना कुछ याद है आपको इधर दे को ध्यान से अभी पूछ लूँगा ना बताओ कैपिटल गेन में क्या अब उसमें सलमान खान एक डायलोग बोला कि मुझपर एक एहसान करना कि मुझपर कोई एहसान ना करना माला सलमान खान कह रहा है कि मुझपर ना बस एक एहसान कर देना कि तुम मुझपर कोई एहसान मत करना अगर तुमने मुझपर एहसान नहीं किया यह तुमने मुझप बहुत बड़ा इसान किया उसका मतलब है नहीं है जब सर्मान खाने बोलते हो सोचा भी नहीं होगा इसका मिनिक अच्छल यह है में वह यह कह रहा है कि तुम मुझ पर ना बस यह इसान कर दो कि मुझ पर नोर्मली यह कि अगर तुम नहीं दिखेगा ना तुने मारे बहुत कुछ किया एक बच्चे के परेंट्स मेरे पास आए आपको रियल किस बता रहा हूं सब्सक्राइब तो अरकिषिक अज़ा करदो आपको तुम में चैसे के लिए क्लास इस बत जाते हैं पर बच्चा बिगर गया और उस बच्चे कम मैं दो त्रफेस भी मेरा भी खतम वारोगा तो रेक्लास निकलता था तीन-चार बच्चे अब उसके पेरेंस एक्टूल यह पास आ गए किसार ऐसे ऐसे तो बिल्कूल गलता है अब बच्चों को बोलने का कुछ रहतो गया ही नहीं यह बच्चे फिर कभी कुछ कर लेते हैं कभी कुछ करते हैं को भाग जाए ऐसा होता है आज कर लगना पैनिक लेवल बहुत बढ़ तो वह सुनते तो है नहीं तो बड़ी दिक्कत आ रही है सर आपको बहुत मानता है आपकी वीडियो पूरा दिन कई बर घर में चलाकर आप रवीजन क्लास पी ले तो यह है वो है तो आपको मानता है तो आप चाहिए से परसनी मिलके बात करनो बट इसको समझाओ तो उसने मैंने सको क्लास के बद बुलाया तो मैंने का हाँ दरा उस दिन तुमां पे खड़ा था अपना क्या यह अपना क्या यह पना को समझाएगा इतना बड़ा तो कब से हो गया वह नहीं बहुत नांटा तो उसको लोगा कि भाई साब सरको गया हो गया यह चीर बरदास्थ नहीं है तो एगरी करना कि यह सुझ तो यह काम करता है उस तो सलुशन निकालेंगे बहुत चीर गंदी है सर अभी छूट जाएगी चूट है क्या अपको आप भी लेटे ओंके ठैसे झाइक डोने कोंभालेगा गयार अभी तो आप यंग को आप चलो CS बन गए जब डिजोंभी के पैसे कमाने का टफुलिए ठैक तो आप भी लेटे ओंगे आपके प्रेंधे ठेये थोह तो नों को गुण को खिलाएगा और असा बताओ क्या देखा उसने जिन्दगी में कुछ भी ने देखा सारे लंग्स उसके अंदर ख़ाब होते चले के क्यूं कई बार दोस्ती है सिरती है पाइटी वाली सुट्टे सुट्टा मार रहा है काम उनको यहीं पता अंदर क्या हो रहा है कई बार होता है सर जब जादा एड लोग लगे हुए एक रेस में कि हां भई लेनी है डिग्री लेनी है सीए और सीएस जो भी है इस एपार्ट ओफ लाइफ नोट लाइफ पगलाना नहीं इसके बिचे आपकी है बहुत जरूरी है तो उस बच्चे ने को मैंने समझाए मैं एक सिंबल सी बात है यह चिस्ते को बंद करनी पड़ेगी चाहिए तो कैसे रिकरत करता नहीं नहीं सर वह तो बस एक बार मैंने में दोस मिले थे मैंका देख मैंको सारा पता है मैं काफी समझाए है काफी गुस्से हुआ और असली वाला गुस्सवर्यास होता है एक बड़ा भाई चोड़े हुए उसका उस द तीन सुना देगा कोई हाल तो है आरकल बहुने का अब तीन बड़ सुना दिये मम्मी क्या करेगी गंवर मेरा करोना साट कर देगी आपको थोड़ा सनाए कि वह रो रही है वह तो बोले कि नहीं ना क्योंकि जहां वह होगा फिर आप इमोशनल ये प्लेकार कर रहे हो कर कई आरकल के चीजी हैं तो उसकी मदर मेरे सामने रोई कारफे की सर देख लो ये वो मैंने समझाया मैं का आज के बाद अगर तुम्हें को दिग्या सिग्रिट पेता हुआ ना तेरी मदर तो पतन देख उससे होगी नहीं होगी मैं तरी अच्छी से क्लास लगा दूंगा कह रह तो उसके दर कुछ करना है तो वह यहां पर मैं पॉइंट क्लियर कर रहा हूं कि आज एक बिजनस है मेरा टेक्स पढ़ाता हूं तो कोई परसन आया सब टेक्स पढ़ाना बंद कर दो तो मैं क्यों कॉम्पीडिशन कम होगा कॉमपीशन कम होगा उसने मुझे नोन कंपीट पीस देदी दस लाग की कहा आप मुझे कंपीट मत करो यह दस लाखर पर ले लो पचास लाखर पर ले लो आज अगर पचास लाखर पर लेके पढ़ाना बंद कर दूँ तो क्या मैंने अपनी प्रोफेशन के एक्टिविटी ना कैरी करने के लिए पैसा लिया नहीं लिया प्रोफेशन कर रहे हो उसको ना करने के लिए पैसा लेते हो तो भी पैसा वहां पर टेक्सेबल हो जाता है ठीक है तो नेक्ट में आपको दिखाता हूं एक बार अपाना पेस नंबर है क्या सकते हैं कैपिटज गेंद्र अगर वहां टेक्सेबल लिञकिश्मेंट आपको मैं दिखाओं को अगर आपकोबकूर में दिखा ओओ है अगर लिंकिश्मेंट के अनदर कवर हो गया तो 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 capital gain में taxability है, अगर वो linkishment में नहीं cover हो रहा, तब वो PGP के अंदर आएगा, मलब government ने specifically line दिखी है, कि अगर हम capital gain में taxable कर पाए, तो capital gain है यह, नहीं कर पारे, मालो सेसी ने argument पेश कर दिये, case चला गया court के पास, वो capital gain court ने मना कर दिया, तो एक section तो होना चाहिए न, तो government ने फिर 28 में taxability कीजिए, आपको मैं दिखाते हूं, एक मिन रुको, page number आपाना, 214 पर, 214 पर आओ जी, 214, देखो और ही क्या लिखा है, any sum, whether receive or receivable, in cash or in kind, under agreement, क्या लिखा हो है, for not carrying out any activity in relation to any business or, profession, ठीक है, आगे, और, however, the following sum receive or receivable, would not be chargeable, the under head PGBP, देखो, नीचे वो ही लिखा हो है, अगर वो capital gain में taxable है, एक point पड़ो, अगला कैन के, any sum, whether receive or receivable in cash or in kind, on account of transfer of right to manufacture, produce, or process any article or thing, or right to carry on business profession, which is chargeable under the head capital gain, तो यहाँ taxable नहीं होगा, or any sum receive as compensation from the multi-lateral fund of the monetary protocol of substance that depleted of ozone layer under the United Nations Environment Program in accordance with the terms of agreement entered into the government of India, यह पता क्या है, Kyoto एक country है, Kyoto एक country की city है, मेरी खाल से पता नहीं, जैपान में हाँ, जैपान में, एक एरिया है, जपान में Kyoto करके, Kyoto में मनमोहन सिंग जी के साथ एक agreement sign हुआ था, आपको बता है, सन 2000 की बात है, जो यह point 2000 के अंदर आया, क्योंकि 1999 के अराउंड, BJ कोंग्रेस की गोर्मेंट थी उस्टेम, 98 या, 99, 2000 के राउंड, तो उस्टेम मनमोहन सिंग जी की बात हो रही थी, तो जपान में एक agreement sign हुआ, Kyoto city के अंदर, agreement क्या था, एक ozone layer होती है, और जो लेर करती है, वो सूरय से आने वाली किरनों को रोकती है, और 2000 में, सन 2000 की बात करा हूं, और जो लेर धीरे धीरे खराब होती जा रही थी, आज भी खराब हो यह रही तो, बट उस टेम इतनी खराब हो रही थी, और सबसे ज़्यादा खराब करने वाली कंट्री में इंडिया, UN की मीटिंग होई, सारी कंट्री को बलाया, UN की मीटिंग होती है, सारी कंट्री जाती है, यूएन सबसे बढ़ा है, United Nations, तो वहाँ पर सब को बलाया, और आपको जैसे अभी में आते रहते कई बार रेडियो चला लेता हूं गारी में आते हुए, तो उसमें आज कल पतनी बार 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 एक लाईन आ रही है, कि बहुत ओंग्रेशुलेशन, दिल्ली फॉस्ट आया, दिल्ली फॉस्ट आया, बीध करें कि आप सांस लेरे हो या क्या लाउं हमें ृची चोड़ी वाज कूल बहुत की पूरे पूरे वर्ड की पुरी ली की पूरे फिछले चाब से तो अब मीटिंग होई जापान के अंदर उन्होंने का बाई साब यह आपके इंडिया से ना कैमिकल निकल रहे हैं एक कैमिकल होते हैं CFC और SCFC ख्राप करते हैं लिए इंडिया से कैमिकल जादा क्यों निकलते हैं कि हाँ यह पर शु है उन्दिस्ट है आपक सपास ब्ड़ी गंदी स्मेल एक्ट्व में शुगर के तीन वाइट चीरे जहर एक तो वाइट सोल्ट एक वाइट शुगर और एक वाइट मैदा और तीनों दबाद अब खाती है नहीं चीनी आज जैसे एक ओधे देशी खांड होती है देशी खांड होती है डिस गुड जैगरी गुड अच्छा है वह अ यह एक संदा ममक आता है वह यूज कर लगा बट जो सुना मैं आपको वह बता रहा हूं तो यूएं की मीटिंग उन्हों ने इंडिया वालों को बोला प्राइम मिनिश्टर मनमोहन सिंग्साद मीटिंग उन्हों कारिए आपकी कंट्री में शुगर इंडर्शी बोत है और हम आप से रिक्वेस्ट कर रहे हैं आप एक कैमिकल प्रोडूस करने बंद करो नहीं तो हमें स्ट्रिक एक्शन लेने पड़ जाएंगे इंडिया के गेंस्ट बीटिंग से यहां पर आए और उस तरह मनमोहन सिंग्स ने सारी इंडिस्ट्री वालों को बोला सारी अल्टरेंट यूजज्का रहेंगे बड़ शुगर महां इनलर का ऐंगि एक जमानी में शुगर 10-12 लूटी पाच रपे किलो थी पांच रुब्य तक बिशुगर बन सकती पांस यूजज़ कि उतना बेकार चिडियन उसके अंदर किसे बनती है वो जो कबार होता है केमिकल ना निकले आप शुगर इंडस्ट्री अगर वों कैमिकल नहीं निकालती तो गोड़्मेंट किए अगर तुम्हें च्रिकाह Canal नहीं नहीं नंगे न हम तुम्हें टाहित कर देंगे होता है आप सब्सक्राइबियोंट जो और वो कब रुकरएंगे जब उसको क्योन्तित के इंडिया का उसके अंदर एंगे मेंगे दीक्क्ट है टाहिं बंडूर्मैंट के इंडिया में चल रहा है उसके बाद कोई अगमेंट तो क्योटो इसले वहां पर लिखा हुआ है तो के अगरिमेंट के अदर आपको पूछ अगर कार्बन नहीं प्रडूश करते हैं को पैसे बाइसे आपके हाथ में नहीं होंगे अगर यह पॉंट नहीं आता तो टेक्स- और आगर थो यहां पर उसे नहीं उसके निếnे देखना Ganz आपका अ जाएंगे तो स्टिंबन जिवाधा कुछ ना करने के लिए पैसा दिया जाएगा वह टेक्सेबल कहाँ पे होगा पीजी बीपी के अंदर अगला पाइंट यह है ठीक है लिखो जी यह पॉइंट लास्ट पाइंट है बस इसको लिखो जी लिखना जी साथ मां पाइंट है लिखो जी अंथ फ्माँ रस्ट यह लिखो थे चीख become तोहते हो देखे हो नगता हैла हमेज़ एिपने से तोप करगा झाल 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 इसका न सेकिंड पैंट भी लिखना है यह पहले है ना तो दूसरा पैंट में यहां लिख रहा हूँ आपको उसके नीचे लिखना है एक्सेप्शन के बाद ठीक है एक्सेप्शन के बाद व्याहँ आपको उसफ़ा इसके लिखना है लिखना है 61 अół्याएष नीचेप्शन के लिखना हैएश़ में यह क्सोाइअग्शन के ल brightly शेकरी ढनली? यदिर? दन एक पाइंट और लिखवा रहा हूं शोटा से वह एक लाइन कहीं है उसके वाद जो पॉइंट है अभी हम कंप्लीट नहीं करेंगे आगे जब सेक्षेंट आएंगे अट्रमेटिकल हमारे कंप्लीट होंगे ठीक है एक पाइंट और लिखवा रहा हूं याद को गिफ्ट ओव ने सेल्री में किया एक कितने की लीमेट होती है सेलरी में कि टिफ्ट वालेूजेश में 5000 की यह यह अदर सोष में कई बहुत बढ़ी है अप मदर शोसकर करके हैं गिफ्ट वाले कैस में इतने की लिमिट है पचास जारपे दोंडा, सोर्स में ऑने बिजनस वाले के से limit होती है zero it means अगर किसी person को during the business या during the profession कोई gift मिलता है ना fully taxable है जैसे आप आज अगर मुझे 10 रुपे का pen भी gift करोगे as per lower 10 रुपे का pen भी fully taxable है बिजनस profession में कोई gift मिल रहे है कोई benefit मिल रहे है कोई पांचार की limit नहीं कोई 50 रुपे की limit फुली टेक्सेबल है ठीक है लिखो यहां पे लास्ट पाइंट अगर डूरिंग बिजनस मिला जैसे आप मुझे दूरिंग दा प्रोफेशन मेरे टीचिंग को देखके मुझे गिफ्ट दे रहे हो तो यह दूरिंग दा प्रोफेशन है ना फुली टेक्सेबल आज अगर कोई दोस्त मुझे गिफ्ट दे रहे है नोर्मल अधर सोर्स में अगर मैं आरके मता क्लासिस का मालों आप में एंप्लोई होता ठीक है फिर मुझे एंप्लोईर गिफ्ट देता फिर वो सैलरीक इंकम बनती ठीक है तो मैं जोई तो हूनी जी तो इसकेस में आप यहां लिमीट थी ना 5000 की मौन मनी वाला फुली टेक्सेबल नोन मनी वाले पांचार पे की लिमीट थी ठीक है लिक्कोरी पॉइंट नमबर सैवन पॉइंट नमबर सैवन लिक्कोरी एक सेट जी बोलो पॉइंट छोच खलार पॉइंटным भीर विर्मन लिक्छत कर्णोरा भीर तूंन के लिद्चत पॉइंट इंट वेड Mister मनी और नोट अराइजिंग फ्रोम बिजनस और प्रोफेशन मतलब कोई बैनिफेट कोई परक्यूसिट मिल रहा है बिजनस प्रोफेशन की वरह से तो चाहिए वो कैश में कनवेटेबल हो या ना हो मतलब कैश में हो चाहिए वो इनकाइंड में हो कोई लिमिट नहीं है पांट पचास जार की फुली टेक्सेबल है जी जैसे आर कई बार होते है ना आपको बताओ कस्टमर को हम कई बार उसको ट्रैवल टिकट दे देते हैं अगर कोई कस्टमर अच्छी सेल करता है लाब ही तेरा टूर है जी एक बार आपने घर से फट याने कल की क्लास में हम सेक्शन 29 की स्टार्टिंग करेंगे डर इस मोस्ट इंपोर्डन सेक्शन जिससे बेस हमारे प्रैक्टिकल कोशन सोंगे सारे तो कल आप इसक्राइब करता हूँ आज कि सारी बाते समझ मैं ही होंगी एक बड़ बस रिकॉल करने न घर जाके कोई दिक्कत नहीं आएगे ठीक है रिचलो जी तो फिर बाकी मुदाकात करते हैं कल की ग्रास में सेम टाइम सेम जगां ओके री बाइबाई टाड़ा थेंक्यू सो मच जैहिन थेंक्यू समच जी गोड झाल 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 झाल